हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज हम देखने वाले हैं Black Book की इडियम एंड phrases. हमने अब तक कवर कर लिया one word, synonyms, phrasal verb. आज हम कवर करने वाले हैं Black Book की इडियम्स एंड phrases, जो कि फरवरी 2021 तक अपडेटेड बुक से है। ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है आपको, यानी कि अब तक जितने भी फरवरी से पहले SSC के एग्जाम हुए हैं, SSC के कोई से भी हो, उन सब के इडियम एंड phrases आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो जितने भी इंपॉर्टेंट इडियम्स हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो में ट्रिक से देखेंगे। तो अगर चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर के। हमारा जो आज का पहला इडियम्स है वो है और रेड लेटर डे। और रेड लेटर डे का मतलब होता है महत्वपूर्ण दिन। देखो Black Book की एक खासियत है कि इसमें जितने भी SYNONYMS है ना इडियम्स के रिलेटेड वर्ड, वो सारे दिए हुए हैं। ये नहीं कि और रेड लेटर डे का मतलब एन इंपॉर्टेंट डे दिया हुआ है तो सिर्फ वही दिया हुआ है, नहीं। इसके अलावा a day that is a pleasantly not worthy और memorable, happy and significant day और वेरी स्पेशल डे, यानी कि एग्जाम में इन सब में से कोई सा भी आ सकता है। ठीक है, ये नहीं कि आप सिर्फ ये याद कर लो कि रेड लेटर डे यानी महत्वपूर्ण दिन, एन इंपॉर्टेंट डे, नहीं। इसका मतलब आगे और भी याद रखना है आपको कि मेमोरेबल डे भी याद रखना है, ठीक है, हैप्पी एंड सिग्निफिकेंट डे भी याद रखना है और वेरी स्पेशल डे भी याद रखना है। तो और रेड लेटर डे का मतलब होता है बहुत ही महत्वपूर्ण दिन। याद करने का तरीका क्या है? याद करने का तरीका देखो, रेड लेटर, ठीक है, रेड लेटर का मतलब क्या होता है? लाल पत्र, ठीक है। तो वो पत्र जो है, लेटर जो है, रेड कैसे हो गया? तो बहुत सारे हमारे वीर शहीदों ने बलिदान, ठीक है, अपना बलिदान देकर, ठीक है, हमारी क्या आजादी लौटाई 15 अगस्त, ठीक है, यानी फिफ्टीन, फिफ्टीन अगस्त जो कि हमारे लिए क्या है, इंडिपेंडेंट डे है, स्वतंत्रता दिवस है। तो वो जो दिन है फिफ्टीन, फिफ्टीन अगस्त, वो हमारे लिए क्या है, बहुत ही मेमोरेबल है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हैप्पी वाला दिन है, सिग्निफिकेंट दिन है और बहुत ही स्पेशल दिन है, ठीक है। कौन? 15 अगस्त। तो रेड लेटर डे का मतलब वो क्या हो जाएगा? बहुत ही महत्वपूर्ण दिन। अगला जो इडियम है वो है face the music. Face the music का मतलब होता है किए का परिणाम भुगतना, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कि परिणाम भुगतना। आपने कोई भी गलत काम किया है, अब उसको क्या, आपको उसकी पनिशमेंट मिलने वाली है, ठीक है, आपको उसका परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना है, तो उसी को बोलते हैं। देखो फेस the music को याद करने का तरीका क्या है? फेस the music का मतलब याद रखो, आपको अब भजन सुनना पड़ेगा, ठीक है। लोग भजन सुनाते हैं ना, आप गलती करते हो तो वही है, अब क्या करेंगे लोग, आपको भजन सुनाएंगे, मतलब आपको क्या करेंगे, डांटेंगे, हाँ, ठीक है। तो इसके लिए आप तैयार रहो परिणाम भुगतने के लिए। तो इसके जो बनेंगे वर्ड्स वो है गेट रिप्रीमेंडेड, ठीक है, be punished, to bear the consequence और एक्सेप्ट the blame. ये सब इसके क्या है, रिलेटेड वर्ड्स हैं, ठीक है, एग्जाम में कोई से भी आ सकते हैं। अगला जो हमारा इडियम है वो है to smell a rat. To smell a rat का मतलब होता है दाल में काला होना या फिर संदेह होना या फिर संदिग्ध होना, ठीक है। मतलब देखो स्मेल अ रेट से कैसे याद करें कि स्मेल अ रेट मतलब क्या, चूहे की बदबू आना, ठीक है।
तो देखो क्या है, जब भी कोई गलत काम होता है, ठीक है, कोई भी गलत काम करता है, किसी का मर्डर कर देता है, ठीक है, किसी को चोट पहुंचाता है, तो क्या होता है कि अगर किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, ठीक है, और घर में उसकी डेड बॉडी को छुपा दिया, तो उससे क्या आएगी, बदबू आएगी, ठीक है। तो वही यहाँ पे है कि जब आपने कोई गलत काम किया है, दाल में काला किया है कुछ, तो आपको क्या आएगी, चूहे की बदबू आएगी, ठीक है। तो वही होता है सस्पेक्ट अ ट्रिक और डिसीट, डिटेक्टेड समथिंग रॉन्ग और have a reason to suspect something, मतलब क्या, कुछ भी गलत की बू लगना या गलत होने का क्या आशंका हो जाना, ठीक है। अगला जो इडियम है हमारा वो है wild goose chase. Wild goose chase का मतलब होता है निरर्थक प्रयास करना, ठीक है, क्या करना, निरर्थक प्रयास करना, ठीक है। तो देखो क्या है, याद करने का तरीका, आप इसे याद करोगे अ वाइल्ड गूज। वाइल्ड गूज का मतलब क्या होता है, जंगली हंस, ठीक है, जंगली हंस, और चेस का मतलब होता है पीछा करना। तो आप क्या कर रहे हो, एक जंगली हंस का पीछा कर रहे हो, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, एक निरर्थक खोज कर रहे हो, मतलब वो आपको मिलने वाला है नहीं, ठीक है, वो आपके पकड़ में आने वाला है नहीं। कौन, वाइल्ड गूज। क्यों? क्योंकि वो इतना, इतना एक्टिव होता है, इतना फुर्तीला होता है कि आपके पकड़ से वो बाहर है। तो इसे वो कहेंगे फुटाइल सर्च, ठीक है, या अनप्रॉफिटेबल एडवेंचर, ठीक है। दो, दो इसके याद रखना है आपको, एक फुटाइल सर्च याद रखना है, ये भी आ सकता है, या फिर अनप्रॉफिटेबल एडवेंचर जिसका मतलब होता है निरर्थक खोज। अगला है blow one's own trumpet. Blow one's own trumpet का मतलब होता है अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, ठीक है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना का मतलब क्या होता है कि इसका मतलब हो जाएगा अपना ही राग अलापना, ठीक है, या फिर खुद की बड़ाई करना। तो देखो याद कैसे करेंगे, ब्लो, ब्लो का मतलब होता है बजाना, वंस का मतलब अपना और ट्रम्पेट का मतलब बाजा। तो हम बोलेंगे कि वो तो बस अपना ही बाजा बजाते रहता है, वो दिन भर क्या करता है, बस अपना बाजा बजाते रहता है। मतलब क्या करता है, वो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू है, अपनी तारीफ करते रहता है, ठीक है। तो इसके आ सकते हैं क्या क्या वर्ड्स आ सकते हैं, praise oneself, to to boast about their achievements, मतलब अपनी अचीवमेंट यानी अपनी उपलब्धियों के बारे में क्या करना, बोस्टिंग करना। बोस्टिंग का मतलब होता है हवा पानी देना, ठीक है। अगला जो इडियम है हमारा वो है by fits and starts. By fits and starts का मतलब होता है अनियमित रूप से, ठीक है, यानी कि कभी कभी, इरेगुलरली। तो देखो फिट्स और स्टार्ट्स को याद कैसे रखो, फिट से याद रखो फिट होना, ठीक है, स्टार्ट को याद रखो स्टार्ट होना। तो क्या होता है, कभी कभी आप जब अपनी गाड़ी निकालते हो तो कभी कभी क्या होता है कि आप जब गाड़ी सेल्फ से स्टार्ट करते हो तो बाइक आपकी सेल्फ से स्टार्ट हो जाती है और कभी कभी सेल्फ से स्टार्ट नहीं होती है। तो वही है, आपने मतलब क्या फिट जो करवाया था अपने गाड़ी में, जो फिट करवाया था सेल्फ, ठीक है, सेल्फ वो कभी कभी काम करता है, स्टार्ट हो जाती है गाड़ी उससे, और कभी कभी स्टार्ट नहीं होती है। तो वही है अनस्टीडी और इरेगुलरली, मतलब अनियमित रूप से, दोनों याद रखने हैं आपको। अगला जो हमारा इडियम है वो है by leaps and bounds. By leaps and bounds का मतलब होता है तेजी से, ठीक है, बहुत तेजी से, दिन दूनी रात चौगनी, यानी बहुत तेजी से होना या बहुत तेजी से बढ़ना।
तो देखो लेप्स किससे बना है, लेप्स जो बना है वर्ड वो लेपर्ड है, ठीक है। लेपर्ड, लेपर्ड जो वर्ड किससे बना है, लेपर्ड का मतलब होता है तेंदुआ। लेपर्ड किससे बना है, लेप्स से बना है, ठीक है। तो याद रखो कि बहुत तेजी से भागता है तेंदुआ। तेंदुआ जानते हो ना, तेंदुआ जो जानवर है बहुत तेजी से भागता है। तो बाई लेप्स एंड बाउंड्स का मतलब क्या हो जाएगा, वेरी क्विकली और रैपिडली, ठीक है, दोनों याद रखना है। वेरी क्विकली का मतलब बहुत जल्दी, रैपिडली का मतलब भी बहुत जल्दी। अगला है once in a blue moon. Once in a blue moon का मतलब होता है कभी कभार, ठीक है, कभी कभार बाय फिट्स एंड स्टार्ट की तरह ही है, कभी कभार। तो याद कैसे करेंगे, देखो once in a blue moon को याद रखो कैसे कि डेली जो चांद निकलता है, मून निकलता है, वो कैसा निकलता है, तो व्हाइट निकलता है, ठीक है। लेकिन कभी कभार, ठीक है, सालों में वर्षों में एक बार ऐसा होता है कि वो जो मून है कैसा निकलता है, ब्लू निकलता है, ठीक है, कैसा निकलता है, ब्लू निकलता है, ब्लू चंद्रमा निकलता है। तो वही है रेयरली एंड इनफ्रिक्वेंटली, ठीक है, मतलब क्या, कभी कभार, रेयर का मतलब होता है कभी कभार। अगला है a hard nut to crack. A hard nut to crack का मतलब होता है लोहे के चने चबाना या मुश्किल काम, ठीक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल काम उसी को बोलते हैं a hard nut to crack. तो याद कैसे करेंगे, देखो क्रैक का मतलब तोड़ना याद रखना है, ठीक है। हार्ड नट का मतलब क्या, बादाम आपने खाया होगा, अखरोट, वॉलनट खाया होगा आपने। तो देखो वॉलनट का क्या होता है, जो ऊपरी लेयर होती है, ऊपरी सतह जो होती है वो क्या होती है, बहुत स्ट्रांग होती है, मजबूत होती है, तो उसे क्रैक करना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसा लगता है कि जब हम उसे मुंह में डालते हैं तोड़ने के लिए तो ऐसा लगता है हम क्या कर रहे हैं, लोहे के चने चबा रहे हैं, ठीक है। तो वही होता है डिफिकल्ट टास्क और डिफिकल्ट प्रॉब्लम टू सॉल्व और अ टफ चैलेंज, तीनों याद रखना है। क्या क्या, डिफिकल्ट टास्क और डिफिकल्ट प्रॉब्लम टू सॉल्व और अ टफ चैलेंज, ठीक है। अगला है cock and bull story. Cock and bull story का मतलब होता है बे, बे सिर पैर की या ऊट पटांग बात, मतलब सीधा याद रखो कि बनावटी स्टोरी, ठीक है, मतलब एक ऐसी कहानी जिसका ना हाथ है ना पैर है, ठीक है, ऐसे ही मनगढ़ंत कहानी बना दी गई है। तो देखो कॉक एंड बुल स्टोरी को याद रखें कि एक मुर्गा था और एक क्या था, बैल था। तो मुर्गा जो है, बैल जो है मुर्गे के कंधे पर बैठ करके घूमा करता था। ऐसे याद रखो कि एक मुर्गा था और एक बैल था, दोनों क्या थे, बहुत अच्छे दोस्त थे। और मुर्गा बैल को बोलता था कि हाँ भाई अब क्या करो, आ जाओ मेरी पीठ पे, मैं तुम्हें घुमाऊंगा। तो ऐसा क्या है, बिल्कुल मनगढ़ंत कहानी है, ना सिर है ना पैर है। भाई मुर्गा कैसे घुमा सकता है बैल को अपने पीठ पे, है ना, इतना भारी होता है बैल, सांड। तो वही यहाँ पे दिया हुआ है an implausible story use as an explanation और एक्सक्यूजेज, या फिर एब्जर्ड स्टोरी, या फिर इम्प्रोबेबल स्टोरी, ठीक है, ये तीनों आपको याद रखना है। तो इसका मतलब क्या होता है, बिना सिर पैर या ऊटपटांग कहानी। अगला है to be under the weather. To be under the weather का मतलब होता है बीमार होना, ठीक है, to be under the weather. तो देखो यहाँ पे एक वर्ड है अंडर, अंडर का मतलब होता है किसी के नीचे, ठीक है। वेदर का मतलब था मौसम। तो क्या हुआ कि जब मौसम, ठीक है, जब मौसम चेंज हुआ, यानी जब ठंड का मौसम आया और इतनी ठंड लगी आपको कि आप कं, कंबल के अंडर में हो गए। किसके अंडर में हो गए, कंबल के अंडर में। क्यों? क्योंकि आप बीमार पड़ गए, ठीक है।
आपको क्या लग गई, सर्दी लग गई, ठीक है। वेदर का मतलब मौसम, तो आपके ठंडी के मौसम में क्या आपको सर्दी लग गई, फीवर हो गया आपको, और आप क्या हुए, अंडर the कंबल हो गए, ठीक है, यानी कंबल के अंदर हो गए। कब, जब आप बीमार हुए। तो क्या हो जाएगा इसका answer, to not feel well, अच्छा फील ना होना, टू फील सिक और अनहेल्दी, सिक बीमार फील होना, ठीक है, और या to be in low spirit, दोनों हो जाएंगे, तीनों हो जाएंगे इसके आंसर, ठीक है। तो तीनों आप याद रखेंगे। अगला जो हमारा वर्ड है वो है to turn a deaf ear. Turn a deaf ear का मतलब होता है कान पर जू तक ना रेंगना, ठीक है, या फिर सुनकर भी अनसुना कर देना। इसके जो, आ, इसको जो याद करने का तरीका है वो है, देखो turn a deaf ear, deaf ear का मतलब क्या, बहरा कान, ठीक है, मतलब कान होते हुए बहरा, बोलते हैं ना कि तुझे सुनाई नहीं दे रहा है क्या, तू कान होते हुए बहरा है क्या, तो वही है डिसरिगार्ड, ठीक है, refuse to obey, to be indifferent, to pay no heed, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है याद रखिए, टू पे नो हीड और नेग्लेक्टेड, नेग्लेक्टेड का मतलब अस्वीकार कर देना, तो वही बोलेंगे to turn a deaf ear का मतलब क्या, कानों पर जू ना रेंगना, अरे बहरा है क्या, तो कान होते हुए नहीं सुनाई देता ऐसा। अगला जो इडियम है हमारा वो है बोल्ट फ्रॉम the blue. अब बोल्ट फ्रॉम the blue का मतलब होता है आकस्मिक घटना, ठीक है, अचानक एवं शॉकिंग, अचानक एवं क्या, शॉकिंग होना, बिल्कुल। तो देखो ये याद करने का तरीका क्या है, तो देखो क्या है, बोल्ट का मतलब याद रखना है क्या, थंडर बोल्ट, ठीक है, थंडर बोल्ट का मतलब क्या, बिजली, और ब्लू का मतलब को क्या याद रखना है, आकाश याद रखना है। तो देखो क्या है कि आकाश से जब बिजली गिरती है तो वो अचानक ही गिरती है, ठीक है, वो किसी से पूछ करके नहीं आती है कि मैं गिरूं या ना गिरूं, तो गिरती कैसे है, अचानक गिरती है, सडनली। तो बोलते हैं ना कि आकस्मिक घटना, मेरे पे तो बिजली गिर गई, तो वह ये समथिंग अनएक्सपेक्टेड एंड अनप्लीजेंट, या फिर अ कंप्लीट सरप्राइज, या फिर अ सडन कैलमिटी, या फिर एन अनएक्सपेक्टेड डिजास्टर, ठीक है। तो इतने सारे आपको वर्ड्स याद रखने हैं। अगला है a, a snake in the grass. A snake in the grass में होता है अ ट्रीचरस पर्सन, या फिर आस्तीन का सांप, या फिर छुपा हुआ दुश्मन बोल सकते हो। तो देखो क्या है, हम बोलते हैं ना कि तुम तो आस्तीन के सांप हो, मतलब क्या, घास में छुपे हुए सांप हो, मतलब हमारे दुश्मन हो, ठीक है। दोस्त के रूप में आपने क्या, दुश्म-, दुश्मनी के रूप में जो चोला पहन लिया, ठीक है, मतलब दोस्त होते हुए आप दुश्मन हो हमारे, तो उसी को बोलते हैं आस्तीन का सांप। तो देखो क्या है, इसके जो वर्ड्स याद रखने हैं आपको, अ ट्रीचरस पर्सन, ठीक है, an unreliable and deceitful person. Unreliable का मतलब होता है अविश्वासी, और डिसीटफुल का मतलब होता है धोखेबाज, और अ सीक्रेट इनेमी। इतने वर्ड्स आपको याद रखने हैं, ठीक है, तो आपके आंसर सही हो जाएंगे, आप वहां पे करके आओगे तो। अगला है एट वंस विट्स एंड। तो एट वंस विट्स एंड का मतलब है समस्याओं से इतना चिंतित होना कि पता नहीं आगे क्या करना है, मतलब बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना, ठीक है। सिंपली आपको याद रखना है कि विट, वंस विट्स एंड का मतलब क्या, बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना। देखो विट्स, विट्स का मतलब होता है बुद्धि, विट जो वर्ड है ना, विट का मतलब क्या होता है बुद्धि, और एंड का मतलब क्या, खत्म हो जाना, वंस का मतलब अपना। तो मतलब ऐसी समस्या में है आप कि आपकी जो बुद्धि है वो काम करना बंद कर दी है, यानी खत्म हो गई है। तो एट वंस विट्स एंड का मतलब क्या होता है, बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना। अगला जो इडियम है हमारा वो है at the drop of a hat. At the drop of the hat का मतलब होता है तुरंत, ठीक है, बिना देर किए। तो देखो क्या है, ये जो वर्ड है At the drop of a hat मतलब तुरंत। याद कैसे करेंगे, देखिए ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब होता है गिरना और हैट का मतलब क्या होता है, हैट का मतलब टोपी। तो आपकी जब टोपी गिरती है तो आप तुरंत पकड़ते हो या फिर देर से पकड़ते हो? तो आपके सर पे जब टोपी आपने पहनी है और हवा चली और हवा से आपकी टोपी उड़ गई, ठीक है, और आप गिरने वाली है, तो आप तुरंत लपक के उसे पकड़ते हो, पकड़ते हो ना। तो वही है at the drop of a hat का मतलब क्या, तुरंत, मतलब क्या, विदाउट एनी हेजिटेशन, ठीक है, instantly without having plan beforehand. यही इसके वर्ड्स आपको याद रखने हैं। अगला है break the ice. Break the ice का मतलब होता है चुप्पी तोड़ना, ठीक है। तो देखो ब्रेक the ice बहुत आसान सा वर्ड है कि ब्रेक the ice का मतलब क्या, आपने किसी को फ्रीज कर दिया, ठीक है, आपने उसको फ्रीज कर दिया किसी व्यक्ति को, तो जब फ्रीज हो गया वो तो कोई बोल पाएगा, वो नहीं बोल पाएगा, ठीक है, मतलब क्या, चुप्पी रहेगी। तो आप जैसे ही क्या करोगे, उस आइस को तोड़ोगे जो फ्रीज हुआ है चारों तरफ से, तो जब चारों तरफ से उसके बर्फ को तोड़ोगे तो क्या होगा, वो कुछ बोलेगा, मतलब क्या, चुप्पी अपनी तोड़ेगा। तो वही है ब्रेक the ice का मतलब क्या, initiate something, to start a conversation, to make someone comfortable, यानी कि चुप्पी तोड़ना, ठीक है, यानी बातचीत शुरू करना। अगला है bury the hatchet. Bury the hatchet का मतलब क्या होता है, तो बरी द हैचेट का मतलब होता है झगड़ा खत्म करना, ठीक है, दुश्मनी भुला देना, झगड़ा खत्म कर देना, ये सब इसके अर्थ हैं। और इसका याद करने का तरीका क्या है, बरी, बरी का मतलब क्या, बरी का मतलब दफनाना, ठीक है, मिट्टी देना। और हेटचिट का मतलब क्या, हेट चीट का मतलब होता है दुश्मनी। देखो हेट भी है और चीट भी है, ठीक है, तो आपकी जिससे भी हेट है, यानी चीट है या हेट है, ठीक है, दुश्मनी है, नफरत है, आप उस पर क्या डाल दो, मिट्टी डाल दो, ठीक है, मतलब क्या करो, आप उसे भुला दो, खत्म कर दो झगड़ा। तो बरी द हैचेट का मतलब क्या, to make peace, forget past quarrels, ठीक है, ये दोनों वर्ड्स याद रखना है। क्वेरल्स का मतलब झगड़ा होता है, भूल जाओ, फॉरगेट का मतलब भूल जाना, पास्ट क्वेरल्स का मतलब पुराना लड़ाई झगड़ा भूल जाओ, या फिर टू मेक पीस यानी कि शांति लाओ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। एक पेज हमारा खत्म हो गया, आज हमें पूरे इडियम्स खत्म करना है, ठीक है, एक ही वीडियो में कंप्लीट करनी है हमें, तो साथ दें वीडियो को, आप देखें, बहुत मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में। देखो हमारा जो अगला वर्ड है वो है क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क। तो ये जो इडियम्स है क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क, तो क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क का मतलब होता है, ठीक है, अब पछताए होते क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, मतलब एक ऐसा काम कि जो हो चुका है और आप उसके लिए चिंतित हो, परेशान हो, तो उसी को बोलते हैं क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क। तो याद करने का तरीका क्या है, आप याद कैसे करो, क्राई का मतलब रोना, ठीक है, स्पिल्ट मिल्क का मतलब क्या होता है, जो दूध उफान मार गया, ठीक है, आपने दूध देखा होगा, आपने दूध गर्म किया होगा, दूध गर्म करने के बाद क्या होता है, जब दूध ज़्यादा बॉयल हो जाता है तो दूध क्या होता है, उसका जो झाग होता है वो बाहर गिरना शुरू कर देता है दूध के साथ। तो अब जब दूध गिर ही गया तो आप रो रहे हो, मतलब क्या, अब वो दूध आप दोबारा उठा करके बर्तन में रख नहीं सकते, या फिर वो दूध आपके पास दोबारा आ नहीं सकता, फिर भी आप उसके लिए रो रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो आप। अब पछता तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, ठीक है। तो क्या है, to explain about a loss from the past, आप उसके बारे में एक्सप्लेन करना, सॉरी कंप्लेन करना जो बीत चुका है, या फिर to regret about that which can not be rectified, मतलब उसके बारे में क्या पछताना जो आपके पास वापस नहीं आ सकता है, या फिर feeling sorry over a mistake that can not be change, मतलब एक ऐसी गलती जिसे आप सुधार नहीं सकते उसके बारे में आपको बुरा लगना। तो ये सब तीनों आपको याद रखने हैं वर्ड, ताकि आप एग्जाम में इजीली करके आओ। अगला है फीदर्स वंस वन, ठीक है, फीदर्स वंस ऑन नेस्ट, इसका मतलब है बेईमानी करके धन कमाना, ठीक है, फीदर वंस ऑन नेस्ट। तो देखिए क्या है, फीदर का मतलब क्या होता है, पंख, ठीक है, वंस का मतलब क्या होता है, वंस का मतलब अपना, ऑन नेस्ट का मतलब होता है अपना घोंसला। तो आप किसी और के, ध्यान से सुनना, आप किसी और के फीदर को ला करके, ठीक है, क्या होते हैं, पंछी होते हैं बहुत सारे, वो क्या करते हैं, बहुत सारे खर पतवार से, पंख वगैरह से अपने क्या बनाते हैं, अपने घोंसले को बनाते हैं, ठीक है, यानी कि अपने रहने के स्थान को बनाते हैं। तो यहाँ पे बात की जा रही है क्या कि उसने अपने पंखों से नहीं बनाए, उसने बनाए दूसरे पंछियों के पंखों से, ठीक है, दूसरे पंछी के पंखों को उठा उठा कर लाई, कोई पंछी ऐसी थी और उसने अपना घोंसला बना लिया, मतलब क्या बेईमानी करके धन कमाया उसने, ठीक है, ठीक है, बेईमानी करके उसने क्या अपने धन को जमा किया। तो वही ये make money in an improper way, या फिर दूसरा याद रखना है to profit in a dishonest way, या फिर प्रमोट their own interest, ठीक है। तो ये सब आपको वर्ड्स याद रखना है। फीदर वंस ऑन नेस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, बेईमानी से धन कमाना। अगला है लीव नो स्टोन अनटर्न। तो देखो लीव नो स्टोन अनटर्न का मतलब होता है खून पसीना एक करना, क्या करना, खून पसीना एक कर देना, या फिर हर मुश्किल, ठीक है, हर मुमकिन प्रयास कर देना। तो देखो क्या है, लीव का मतलब क्या होता है, लीव का मतलब होता है, लीव का मतलब छोड़ना ही बोल सकते हो, ठीक है, लीव का मतलब छोड़ना ही होता है। स्टोन का मतलब क्या होता है, पत्थर, और अनटर्न का मतलब क्या होता है, उसे टर्न ना करना। तो आपने कोई भी ऐसा पत्थर है जिसको टर्न करके ना देखा हो, ठीक है, तो आप समझो कि आप कोयले के खदान में गए, गए हो और वहाँ पे बड़े बड़े पत्थर हैं, वहाँ पे आपको किसी ने बोल दिया कि यहाँ से डायमंड निकलने वाला है, ठीक है, तो आपने क्या किया, हर पत्थर को, हर स्टोन को टर्न कर कर करके देखा, ठीक है, मतलब कोई भी स्टोन आपने छोड़ा नहीं, मतलब आपने क्या किया, बिल्कुल खून पसीना एक कर दिया आपने, और हर मुमकिन प्रयास किया कि वो डायमंड मुझे मिल ही जाए, ठीक है। तो इसको याद रखना है क्या, to try every possible course of action in order to achieve something, या फिर to make all possible efforts, ठीक है, ये दोनों आपको याद रखना है। अगला है see eye to eye. See eye to eye का मतलब होता है पूर्ण सहमत होना, ठीक है। तो देखो बहुत आसान सा वर्ड है, क्या होता है, आंखों ही आंखों में सहमति हो जाती है, ठीक है, आंखों ही आंखों में क्या होती है, सहमति होती है। इस पे बहुत सारे गाने बने, बहुत सारे गाने बने हैं, ठीक है, बॉलीवुड के बहुत सारे सॉन्ग्स बने हैं कि आंखों ही आंखों में क्या हो गई, सहमति हो गई। तो वही बात है यहाँ पे बी इन फुल एग्रीमेंट, यानी कि एग्री विद ईच अदर, एक दूसरे से क्या हो जाना, सहमत हो जाना, पूर्णतः सहमत हो जाना, ठीक है। अगला है spill the beans. Spill the beans का मतलब क्या होता है, अनजाने में भेद खोल देना, ठीक है, अनजाने में क्या कर देना, भेद खोल देना। तो देखो स्पिल का मतलब क्या, स्पिल का मतलब छीलना, ठीक है, और बीन्स का मतलब क्या, बीन्स का मतलब जो बीन्स वाली सब्जी होती है ना वो।
तो अब क्या है, आपने आपके घर में क्या है, बीन्स आया है, ठीक है, आपके घर में क्या है, बीन्स आया है, बीन्स की सब्जी। तो बीन्स की सब्जी किसी को नहीं पसंद है, ठीक है, वहाँ पे कुछ बच्चे हैं जिसको बीन्स की सब्जी नहीं पसंद है, लेकिन आपने क्या किया, उस बीन्स को सबके सामने स्पिल कर दिया, निकाल दिया। मतलब क्या किया, अनजाने में भेद खोल दिया आपने, आपको पता ही नहीं था कि हाँ इसमें बीन्स है और आपने उसे निकाल दिया। तो इसी को बोलते हैं टू लीक द सीक्रेट या फिर रिवील अ सीक्रेट या फिर गिव अवे अ सीक्रेट। तीनों का मतलब क्या होता है, भेद खोल देना। अगला जो वर्ड है हमारा वो है through thick and thin. Through thick and thin का मतलब होता है हर हाल में, ठीक है। थ्रू थिक एंड थिन का मतलब क्या होता है, हर हाल में, ठीक है। तो देखो थिक का मतलब क्या होता है, थिक का मतलब होता है मोटा, थिन का मतलब क्या होता है, पतला। तो ऐसे याद रखो कि पतला चाहे मोटा, कोई सा भी पतला हो व्यक्ति चाहे मोटा हो व्यक्ति, कोई सा भी व्यक्ति हो, उसे हर हाल में फिट रहना जरूरी है, ठीक है। थ्रू थिक एंड थिन, बस इतना याद रखना है थिक एंड थिन से कि थिक का मतलब मोटा और थिन का मतलब क्या, पतला। चाहे कोई व्यक्ति मोटा हो, थिक हो या फिर कोई व्यक्ति पतला हो, हर हाल में सबको क्या रहना है, फिट रहना है। तो थ्रू थिक एंड थिन का मतलब हो जाएगा हर हाल में। और इसके जो वर्ड्स हैं वो है support under all circumstances in time of the good and bad fortune, दोनों याद रखना है, ठीक है। अगला है eat a humble pie. Eat a humble pie का मतलब होता है मुंह की खाना या फिर नाक रगड़ना या फिर हार मानना। तीन इसके याद रखेंगे, मुंह की खाना, ठीक है, शुद्ध हिंदी मुहावरा है। उसके बाद क्या है, नाक रगड़ना या फिर क्या होना, हार मान लेना, उसी को कहते हैं it a humble पाई। तो देखो पाई का मतलब क्या होता है, पाई का मतलब होता है खिचड़ी, ठीक है। तो हार की खिचड़ी खाना, ऐसे याद रखो कि हार की खिचड़ी खाना, जो जीत जाएगा वो तो खीर खाएगा, लेकिन जो हार जाएगा वो क्या खाएगा, वो खाएगा खिचड़ी, ठीक है। तो देखो ऐसे याद रख लेंगे आप। अगला इसके जो वर्ड्स हैं वो है टू एक्सेप्ट डिफिट, ठीक है, suffer humiliation, had to yield under pressure और admit that you are wrong, ठीक है। इतने इसके वर्ड्स आपको याद रखने हैं। अगला है to end in a smoke. To end in a smoke का मतलब होता है, देखो to end in a smoke का मतलब है कुछ भी प्राप्त ना होना या फिर कुछ भी हासिल ना होना या फिर धुएं में उड़ाना, ठीक है, कोई भी परिणाम ना निकलना, इतने सारे मतलब आपको याद रखना है। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, एंड का मतलब खत्म, ठीक है, स्मोक का मतलब क्या, धुआं, स्मोक का मतलब आपको याद रखना है सिगरेट, मतलब क्या आपने सिगरेट पिया पर उसका कोई भी परिणाम नहीं निकला, ठीक है, कोई भी सार्थक परिणाम नहीं निकला, ठीक है, आपको उससे कोई फायदा नहीं हुआ, आपने वो पैसे कहाँ उड़ा दिए, सिगरेट के धुएं में उड़ा दिए, ठीक है, मतलब धुएं में बर्बाद कर दिया आपने। तो वही है to end in a smoke, ठीक है। इसके जो वर्ड्स याद रखने हैं आपको, टू कम टू नथिंग, ठीक है, और अगला जो है end without any practice result, practical result और यील्डेड नो रिजल्ट, ये याद रखना है। इसमें ज़्यादा फोकस कीजिएगा, टू कम टू नथिंग, ठीक है, मोस्टली मैंने यही देखा है टू कम टू नथिंग ही होता है। अगला जो हमारा इडियम है वो है to flog a dead horse.
To flog a dead horse का मतलब होता है मुर्दे में जान डालने की कोशिश करना, ठीक है, मतलब असंभव काम को करने का प्रयास करना या असंभव काम करना। तो देखो फ्लॉग, फ्लॉग का मतलब होता है कोड़े चलाना, कोड़े मारना, ठीक है, चाबुक मारना, और डेड हॉर्स का मतलब क्या, मर जाना, ठीक है, और मरा हुआ घोड़ा। तो आप क्या कर रहे हो, एक मरे हुए घोड़ों को, ठीक है, मरे हुए घोड़े को आप क्या कर रहे हो, तो मरे हुए घोड़े को आप चाबुक मार रहे हो। क्या कर रहे हो, मरे हुए घोड़े को आप चाबुक मार रहे हो। तो भाई वो घोड़ा उठने वाला थोड़ी है। आप सोच रहे हो कि मुर्दे में जान डाल दूंगा, लेकिन वो कोशिश क्या है, बेकार है। तो वही है, मुर्दे में जान डालने की क्या करना, कोशिश करना, ठीक है। तो क्या है, to attempt to do the impossible, मतलब कुछ भी इम्पॉसिबल करने की कोशिश करना। और अगला क्या है, waste energy on an unalterable situation, मतलब एक ऐसी स्थिति, एक ऐसी स्थिति पे अपने एनर्जी वेस्ट करना जिसको क्या नहीं किया जा सकता, चेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। यानी कि अल्टर का मतलब चेंज होता है, यहाँ पे अनअल्टर लगा दिया गया है, ठीक है। देखो to have the gift of gab का मतलब होता है बोलने की कला, ठीक है, वाकपटुता भी जिसे कहते हैं। To have the gift of the gab, देखो गैप का मतलब होता है बातचीत करना, गैप का मतलब क्या होता है, बातचीत करना, ठीक है। गिफ्ट का मतलब क्या, गिफ्ट का मतलब उपहार। तो ऐसे याद करो इसको कि उसे जो है मतलब बोलने का जो उपहार है भगवान की तरफ से मिला है, बिल्कुल गॉड गिफ्टेड है। To have the gift of gab का मतलब क्या हो जाएगा, वाकपटुता, यानी बोलने में निपुण होना। तो देखो क्या है, टैलेंट फॉर स्पीकिंग और स्पीक वेरी वेल और टू बी एक्वेंट, ये आपको इलोक्वेंट तीनों याद रखना है, ठीक है। तो याद रखिए to have the gift of का मतलब क्या, वाकपटुता, यानी बोलने में बिल्कुल निपुण। अगला जो वर्ड है हमारा इडियम जो, वो है to read between the lines. To read between the lines का मतलब क्या होता है, तो देखो to read between the lines का मतलब छिपा हुआ अर्थ निकलना, ठीक है, छिपा हुआ अर्थ निकालना मतलब कोई सा भी आप पंक्ति पढ़ रहे हो या फिर कोई सी भी लाइन पढ़ रहे हो तो उससे क्या निकालना, जो उसका हिडन मीनिंग है, ठीक है, तो उसे आप बाहर निकालना। तो देखो दिया हुआ है understand the hidden meaning, find more meaning than words appear to express और to understand the implied meaning, मतलब कि इसके छुपे हुए रहस्य को आप निकालो। तो याद कैसे करेंगे, to read between the line. तो देखो क्या है कि जब भी हम कोई सा भी लेटर लिखते हैं, ठीक है, कोई सा भी पत्र लिखते हैं, ऑफिशियल या अनऑफिशियल हो, तो हमारी जो मेन, मेन पॉइंट होता है वो कहाँ लिखते हैं, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं टू the principal, ठीक है, टू the principal, ठीक है, और जो भी स्कूल का नाम वही लिखते हैं, मोस्ट रिस्पेक्टेड, ठीक है, ये सब लिखते हैं, most humbly respectfully I beg to say that I am suffering from fever, तो ऐसा लिखते हैं हम। लेकिन जो मेन पॉइंट होता है हम कहाँ लिखते हैं, बीच में लिखते हैं, है ना। तो वही है to read between the lines का मतलब क्या, उसके छुपे हुए अर्थ को समझना, ठीक है, याद हो गया। अगला जो हमारा वर्ड है वो है डार्क हॉर्स, और डार्क हॉर्स का मतलब होता है अप्रत्याशित विजेता, मतलब जिसके जीतने की कोई भी संभावना ना हो वो व्यक्ति जीत जाए, उसी को कहते हैं डार्क हॉर्स, ठीक है। तो याद रखो कि वो एक घोड़ों की दौड़ हो रही थी, पर क्या निकला, एक काला सा घोड़ा निकला जो कि जीत गया, उसके जीतने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, तो वही बोलते हैं अ डार्क हॉर्स। और इसके शुद्ध हिंदी में बोलते हैं छुपा रुस्तम, ठीक है, छुपा रुस्तम होता, बोलते हैं ना कि तुम तो बिल्कुल छुपा रुस्तम निकले, तो वही है। दिया हुआ है an unexpected winner, someone who unexpectedly succeed, अन एन अननोन एंट्री या फिर a competitor of unknown capabilities, ठीक है। इतने वर्ड्स आपको याद रखने हैं। अगला जो है हमारा fish out of water. अब फिश आउट ऑफ वाटर का मतलब होता है परेशानी में या फिर असहज परिस्थिति, ठीक है। असहज परिस्थिति का मतलब क्या होना, अनकंफर्टेबल होना किसी को भी। तो देखो आप अगर एक मछली को आउट कर दो पानी से, ठीक है, एक मछली को पानी से बाहर निकाल दो तो उसे कैसा फील होगा, अनकंफर्टेबल फील होगा, ठीक है, क्योंकि वो सांस नहीं ले पाएगी। तो यहाँ पे वही है एन अनकंफर्टेबल पोजीशन या फिर इन अनफेमिलियर, ठीक है, सर्कमस्टेंस, ये इसको याद रखना है दो वर्ड्स आपको। अगला है ए स्टोन्स थ्रो, ठीक है, और स्टोन्स थ्रो का मतलब होता है बहुत ही नज़दीक होना, ठीक है, थोड़ी दूर पर होना। स्टोन थ्रो अवे दिया हुआ है तो याद रखो एट अ शॉर्ट डिस्टेंस, मतलब क्या, थोड़ी दूर, दूरी पर। तो देखो क्या है याद करने का तरीका कि आप एक पत्थर लो हाथ में, आप उसे फेंको, तो आप जब उस पत्थर को फेंकोगे तो वो थोड़ी दूर पे ही जाके गिरेगा, ठीक है। आप यहाँ से फेंकोगे तो यहाँ से पाकिस्तान जाके नहीं गिरेगा वो, मतलब यहीं पे जाके गिरेगा थोड़ी दूर पे ही। तो स्टोन थ्रो, थ्रो का मतलब फेंकना, अवे, अवे का मतलब दूर, थोड़ी दूर पे ही फेंको, ठीक है। तो याद हो गया आपको थोड़ी दूर पे। अगला है at the eleventh hour. At the eleventh hour का मतलब था आखिरी मौके पे, मतलब आखिरी क्षणों में या अंतिम क्षणों में, ठीक है। तो at the very last moment इसका राइट आंसर है। तो याद कैसे करेंगे, देखो इलेवेंथ, इलेवेंथ, इलेवेंथ जो वर्ड है वो क्या है, इलेवेंथ जो है दिन का सबसे आखिरी टाइम होता है, घंटा होता है, ठीक है, क्योंकि इलेवेंथ के बाद या तो ए एम आ जाएगा, ठीक है, बारह ए एम आ जाएगा, या तो फिर बारह पी एम आ जाता है, आ जाता है ना। रात में अगर ए एम हो जाए, मतलब बारह के बाद अगर जैसे ही सेकंड हुआ वो ए एम हो जाता है, और दोपहर में बारह के बाद जैसे ही आएगा वो पी एम हो जाएगा। तो लास्ट क्या हुआ, लास्ट इलेवेंथ आवर ही हुआ ना, तो at the last eleventh hour का मतलब क्या, अंतिम क्षणों में, ठीक है। अगला है barking up the wrong tree. देखो barking up the wrong tree का अथक प्रयास करना, ठीक है। अब देखो याद करने का तरीका क्या है, बार्क का मतलब होता है भौंकना और रॉन्ग ट्री का मतलब क्या, गलत पेड़। अब एक कुत्ता है, ठीक है, एक कुत्ता क्या कर रहा है, ए, ए, वो उस ट्री पर से क्या निक-, एक आम का पेड़ है, ऐसे याद रखो, एक आम के पेड़ पर से क्या गिरा है, एक आम गिरा है कुत्ते के सर पे ही। अब कुत्ता जो है भौंकना शुरू कर दिया ट्री पे, तो क्या कर रहा है, ट्री थोड़ी ना सुन लेगा कि हाँ भाई मेरे आम से इसको चोट लग गई है। तो वो क्या कर रहा है कुत्ता, निरर्थक प्रयास कर रहा है, यानी कि barking up the wrong tree कर रहा है, ठीक है। तो क्या है इसका right answer, trying to do something in a way that will not work, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला है cost an arm and a leg, मतलब क्या होता है, बहुत महंगा पड़ना, ठीक है, cost an arm and a leg, ठीक है, वेरी एक्सपेंसिव। अब क्या है, देखो आपने देखा होगा, एक मूवी देखी होगी आपने, शोले। शोले में क्या होता है, ठाकुर का हाथ पर जो, ठाकुर का जो हाथ है वो कौन मांग लेता है, वो गब्बर मांग लेता है, ए ठाकुर ये हाथ मुझे दे दे, ऐसा करके, तो ठीक है। तो क्या है, वो उसे बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है, ठीक है, यानी कि वो गब्बर को पकड़ना चाहता है, लेकिन इस पकड़ने की वजह से उसे बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है, मतलब उसे अपना क्या देना पड़ता है, हाथ पैर देना पड़ता है, मतलब क्या उसे बहुत महंगा पड़ेगा, ठीक है। तो cost an arm and a leg का मतलब क्या, वेरी एक्सपेंसिव। अगला है give a piece of one's mind, मतलब क्या होता है, डांटना, ठीक है।
देखो बहुत आसान है ये वर्ड। गिव, गिव अप इसका मतलब क्या होता है? गिव अप इसका मतलब शांति देना। वंस माइंड का मतलब क्या? अपने दिमाग को। तो जब हम बहुत ज़्यादा किसी भी गुस्सा होते हैं तो उस व्यक्ति को जिस पर जिसने गलती की है उसे डांटे बिना हमें क्या नहीं मिलती, हमें शांति नहीं मिलती, ठीक है, कि जब तक हम उसे डांट ना ले। तो वही है give a peace of one's mind का मतलब क्या? अपने दिमाग को शांति देना, मतलब किसी को डांट करके। तो वही है to rebuke someone strongly. Rebuke का मतलब डांटना, स्पीकिंग शार्पली बहुत तेजी से बोलना, स्कॉल्डिंग का मतलब डांटना, टू रेप्रीमेंड का मतलब सजा देना, ठीक है, याद हो गया आपको। अगला जो हमारा वर्ड है वो है in a nutshell. In a nutshell का मतलब होता है संक्षेप में, ठीक है। इन अ नटसेल का मतलब क्या होता है? नटसेल का मतलब क्या होता है? देखो नट का मतलब क्या है? बादाम वगैरह, सेल का मतलब क्या? छिलका। तो वही बोलते हैं संक्षेप में। तो हम ऐसे बोलेंगे लो बादाम खाओ, छिलके छीलो, ठीक है, और क्या करो, मुझे संक्षेप में बताओ, ठीक है। बोलता है ना तोड़ो फोड़ो खाओ टाइम पास बादाम, तो वही है कि मतलब क्या करो, बादाम खाओ, ठीक है, और बैठो और बादाम खाओ और मुझे संक्षेप में बताओ कि बात क्या है। तो ये ब्रीफली एंड कंसीवली, ठीक है, कंसिसली और एक्सप्रेस वेरी ब्रीफली, मतलब वेरी ब्रीफली का मतलब था बहुत छोटे रूप में या संक्षिप्त रूप में मुझे बातें बताओ कि बात क्या है। अगला जो हमारा इडियम है वो है sailing in the same boat. देखो sailing in the same boat जो इडियम है उसका मतलब होता है उसी कठिन परिस्थिति में होना, मतलब क्या एक ही परिस्थिति में होना, ठीक है, एक ही सिचुएशन में होना, उसी को बोलते हैं sailing in the same boat. याद करने का तरीका क्या है? देखो सेलिंग का मतलब होता है नाव को सेल करना, मतलब उसे चलाना। सेम बोट का मतलब क्या होता है? बिल्कुल समान नाव। तो आप क्या हो, आप अपने दोस्तों के साथ गए हुए हो एक बोट में और दो दोस्त हैं, ठीक है, राम और श्याम याद रखो या ए और बी याद रखो, तो दोनों सेम बोट में है, तो वो बोट डूबने वाली है और दोनों आप लोग क्या कर रहे हो, उस बोट को बचाने की कोशिश कर रहे हो, उसे तैरा रहे हो, ठीक है, आप उसे चाह रहे हो कि नहीं किसी भी तरह से ये क्या और किनारे तक पहुंच जाए। तो वही ये सेलिंग the same boat का मतलब क्या है, एक ही सिचुएशन में होना या एक ही कठिन परिस्थिति में होना, ठीक है। तो being in the same difficult situation. अगला जो वर्ड है हमारा added fuel to the fire. Added fuel to the fire means होता है मेक थिंग्स वर्स या worsen and difficult situation, means क्या, आग में घी डालना, ठीक है, आग में क्या डालना, घी डालना। याद करने का तरीका क्या है? देखो फ्यूल, फ्यूल का मतलब क्या होता है? फ्यूल का मतलब फ्यूल पेट्रोल वगैरह, केरोसिन तेल वगैरह, ठीक है। और फायर का मतलब क्या होता है? आग। मतलब आपने आग में अगर कहीं पे आग जल रही है और आप जाकर के उसमें कुछ डाल दिए तेल वगैरह, तो क्या होगी, वो आग भड़क जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ लोग होते हैं कि लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है तो उसमें वो लोग जाकर के आग में घी डालने का काम करते हैं, मतलब क्या, लड़ाई को और बढ़ा देते हैं और बात को और भी बढ़ा देते हैं। तो वही है मेक थिंग वर्स, ठीक है, मतलब किसी भी बात को और भी बुरा कर देना, बढ़ा देना, वर्सन the difficult situation, याद रखना है आपको दोनों। अगला है keep, to keep the wolf away from the door. इसका मतलब होता है भूखमरी से बचना या भूखमरी को अपने से दूर रखना, ठीक है, या फिर गरीबी को दूर रखना, ये दोनों हो सकते हैं। तो देखो वुल्फ का मतलब क्या होता है? भेड़िया, ठीक है, और अवे the door का मतलब क्या होता है? अवे the door का मतलब होता है दरवाजे से दूर रखना। तो देखो भूख के भेड़िए को, ठीक है, कि भूख के भेड़िए को क्या रखो, अपने दरवाजे से हमेशा दूर रखो, यानी बच के रहना चाहिए, हमें इतना कमाना चाहिए कि हम भूखे ना रहें। तो ये to keep off starvation, starvation का मतलब भूखमरी होता है, अवॉइड स्टार्वेशन, ठीक है। तो याद रखिएगा कि भूख के भेड़ियों को अपने से क्या रखना है, हमेशा हमें दूर रखना है। अगला जो वर्ड है हमारा to take to task. To take to task का मतलब क्या होता है? देखो टू टेक To take to task का मतलब होता है बुरी तरह से फटकारना। तो याद कैसे करेंगे, देखो टेक का मतलब लेना, टास्क का मतलब क्या, काम। आपने एक बहुत बड़ा काम ले लिया था और आप उस काम को कर नहीं पाए, ठीक है। आपने क्या किया, एक बहुत बड़ा टास्क ले लिया और आप उसे कंप्लीट नहीं कर पाए, तो भाई अब बॉस आपको क्या करेंगे, बॉस आपको डांटेंगे और फटकारेंगे, ठीक है। तो वही है punish, to rebuke, to scold someone, get an official reprimand, ठीक है। इतने आपको वर्ड याद रखने हैं। अगला जो हमारा वो है under cloud. Under a cloud का मतलब है संदेह के घेरे में या शक के दायरे में होना, ठीक है, अंडर अ क्लाउड। तो देखो क्या है याद करने का तरीका, अंडर का मतलब नीचे, क्लाउड का मतलब क्या, घेरे में, सॉरी क्लाउड का मतलब क्या, बादल। मतलब क्या कि बादल के अंदर में क्या कुछ हो रहा है वो हमें पता है क्या, नहीं। तो क्या है, संदेह के घेरे में है, ठीक है। या फिर हम बोलते हैं ना कि तुम पे काला, तुम पे जो है तुम्हारे सर पे क्या मंडरा रहे हैं, काले बादल मंडरा रहे हैं, ठीक है। बहुत बार आपने सुना होगा कि तुम्हारे सर पे क्या मंडरा रहे हैं, काले बादल मंडरा रहे हैं, मतलब क्या, तुम पर संदेह के घेरे मंडरा रहे हैं। तो वही होता है अंडर सस्पिशन और इन डिसग्रेज, दोनों याद रखते हैं शक के दायरे में। अगला है बॉन ऑफ कंटेंशन। अगला जो इडियम है वो हमारा है बॉन ऑफ कंटेंशन, जिसका मतलब होता है झगड़े की जड़ होना, ठीक है, झगड़े का कारण होना है, झगड़े का जड़ होना। तो देखो बोन ऑफ कंटेंशन, कंटेंशन का मतलब ये होता है झगड़ा, और बोन जहाँ पे भी आए तो बोन का मतलब होता है हड्डी, ठीक है, बोन का मतलब क्या, हड्डी। और आप कुछ कुत्तों के बीच में अगर हड्डी का टुकड़ा डाल दो तो उनमें क्या हो जाएगा, वो झगड़े का कारण बन जाएगा। कौन, वो हड्डी का जो टुकड़ा है। तो अब बोन ऑफ कंटेंशन का मतलब क्या हो जाएगा, झगड़े की वजह या झगड़े का कारण, ठीक है। तो क्या है, कॉज ऑफ डिस्प्यूट, डिस्प्यूट का मतलब झगड़ा होता है, और कॉज फॉर क्वेरल, क्वेरल का मतलब भी झगड़ा होता है, ठीक है। अगला जो इडियम है वो हमारा a close shave. A close shave का मतलब होता है बाल बाल बचना, ठीक है। तो देखो क्या याद करना है, इसे याद करने का तरीका, क्लोज का मतलब नियर और सेव का मतलब क्या, सेव का मतलब आपको सेविंग करना याद रखना है। सेविंग का मतलब जो दाढ़ी सेविंग करते हैं ना हम वो। तो देखो क्या है कि आप सुबह सुबह आप सेविंग करने के लिए आपने हाथ में ब्लेड लिया, रेजर लिया, लेकिन बहुत ही बाल बाल कटने से आपका जो है चिक यानी स्किन जो है वो बाल बाल कटने से क्या हो गया, बच गया। मतलब क्या, बाल बाल बच गए आप, ठीक है। तो वही है नैरो स्केप फ्रॉम डेंजर, खतरे से बाल बाल बचना, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है वो है bad blood. Bad blood means होता है पुरानी दुश्मनी, ठीक है, आपसी दुश्मनी या पुरानी दुश्मनी भी बोल सकते हो। तो देखो क्या है बैड ब्लड, बैड का मतलब बुरा, ब्लड का मतलब क्या गंदा, सॉरी बैड का मतलब गंदा और ब्लड का मतलब क्या खून। तो देखो क्या होता है, कभी कभी गुस्से में लोग बोल देते हैं एक दूसरे को कि तुम्हारा तो खून ही गंदा है। तो ऐसा बोलने के बाद क्या होता है, दोनों के बीच में दुश्मनी हो जाती है ना, कि तुमने मेरे खून को गाली दे दिया ऐसे। तो वही है बैड ब्लड मीन्स क्या, आपसी दुश्मनी, ठीक है। एंग्री फीलिंग, एनमिटी और इल फीलिंग, ये तीनों आपको वर्ड याद रखने हैं। एनमिटी का मतलब दुश्मनी होता है, एंग्री फीलिंग का मतलब गुस्सा आना, और इल फीलिंग का मतलब बहुत बुरा लगना, ठीक है। अगला है be wet behind the ears. Wet behind the ears का मतलब होता है कान का कच्चा होना या अनुभवहीन होना, ठीक है। तो देखो क्या है वेट बिहाइंड द ईयर का मतलब क्या, देखो वेट का मतलब भींगा होना, ठीक है, और ईयर का मतलब कान। तो हम बोलते हैं ना कि तुम तो कान के कच्चे हो, तुम कान के क्या हो, कच्चे हो, मतलब क्या हो, अनुभवहीन हो, ठीक है, क्या हो, अनुभवहीन हो, ठीक है, यंग एंड इनएक्सपीरियंस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यंग एंड इनएक्सपीरियंस, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
अगला है beat around the bush. Beat around the bush का मतलब है घुमा फिरा कर बातें करना या फिर मुद्दे से हटकर बातें करना, ठीक है। तो देखो ऐसे याद रखें, बीट का मतलब पीटना, अराउंड का मतलब चारों ओर और बुश का मतलब क्या, झाड़ी। तो आप क्या कर रहे हो कि झाड़ी के चारों ओर देखो ऐसे, यहाँ पे मेन पॉइंट होना चाहिए था लेकिन नहीं, आप यहाँ से आ रहे हो, यानी कि झाड़ी के चारों ओर घूम रहे हो और इसे पीट रहे हो, मतलब क्या आप मुद्दे से भटक रहे हो। तो आप क्या बोलोगे, अरे बेवकूफ झाड़ियों को पीटना बंद कर और मेन बात पे आ, ठीक है। तो वही है beat about the bush. Beat around the bush का मतलब क्या, घुमा फिरा कर बातें करना। बोलेंगे झाड़ियों को मत घुमा, मुझे डायरेक्ट बता कि यहाँ बात क्या है, ठीक है। तो avoiding the main topic, main topic को अवॉइड करना, ये इसका राइट आंसर है। अगला है best of the both worlds. Best of the both worlds का मतलब होता है दोनों हाथ में लड्डू होना, मतलब दोनों तरफ से लाभ कमाना या फायदा कमाना, ठीक है। तो देखो क्या है, बोथ वर्ल्ड्स याद रखें, बोथ का मतलब दो और वर्ल्ड्स का मतलब दुनिया, मतलब क्या है कि आपको दोनों दुनिया से लाभ मिल रहा है, ठीक है। याद ऐसे करो कि अमेरिका क्या होता है, जब लड़ाई होता है दो देशों के बीच में तो अमेरिका क्या करता है, तो अमेरिका वेपन सप्लाई करता है, ठीक है। जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हुआ था तो लड़ाई हुई थी देशों के बीच में, तो अमेरिका क्या कर रहा था, वेपन सप्लाई कर रहा था, मतलब उसे दोनों तरफ से लाभ हो रहा था, ठीक है। ए साइड से भी लाभ हो रहा था और बी साइड से भी लाभ हो रहा था। तो वही ये best of the both worlds का मतलब क्या, दोनों हाथों में लड्डू, मतलब हर प्रकार से उन्हें लाभ मिल रहा था, तो याद हो जाएगा आपको। अगला है bite off more than one can chew, मतलब अपनी क्षमता से अधिक काम ले लेना। अब देखो यहाँ पे क्या है, बाइट ऑफ, बाइट ऑफ का मतलब है चबाना, ठीक है। More than one can chew मतलब कोई व्यक्ति जितना चबा सकता है उससे ज़्यादा मुंह में डाल लेना, मतलब एक भोजन है और आपने क्या किया, पूरे भोजन को उठा करके इतना भोजन मुंह में डाल लिया एक ही बार कि वो आप उतना चबा नहीं सकते, ठीक है, आप में उतनी क्षमता नहीं है, मतलब आपने इतना बड़ा काम कर लिया जितनी आ, काम ले लिया हाथों में, जितनी बड़ी आपकी क्षमता नहीं है, तो वही बोलते हैं bite off more than one can chew, ठीक है। दिया हुआ है to take more than one can deal with, ठीक है, मतलब एक ऐसा बड़ा काम ले लेना, डील ले लेना जो आप कर नहीं सकते। To take one और task too big of one self, मतलब अपनी क्षमता से बहुत बड़ा ज़्यादा काम ले लेना। अगला है देखो क्या है, अगला इडियम है call it a day. Call it a day का मतलब होता है संन्यास लेना। कॉल it a day का मतलब क्या हो जाएगा, संन्यास लेना। तो देखो याद करने का तरीका क्या है इसे, कॉल, कॉल का मतलब क्या, कॉल करना किसको, या फिर इसे याद रखो संन्यास लेना और स्थगित करना भी होता है, ठीक है। कोई भी काम स्थगित कर देना उसको भी बोलते हैं कॉल it a day. तो देखो कॉल करके, आपने कॉल करके किया, एक दिन आपने कॉल किया अपने घर में, आपने एक दिन अपने घर में क्या किया, कॉल किया और सबको बताया कि मैं क्या लेने वाला हूँ, संन्यास लेने वाला हूँ, ठीक है। तो कॉल का मतलब कॉल करना, it a day का मतलब एक दिन, आपने एक दिन अपने घर में कॉल किया और बोला कि मैं अब क्या लूँगा, संन्यास लूँगा। तो इसका जो वर्ड्स हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, डिसाइड और agree to stop doing something और to give up work and go back to home, ठीक है। या फिर आप ऐसे बोलो कि एक दिन आपने क्या किया, जिस दिन आपका मन नहीं था मीटिंग रखने का, आपने कॉल कर दिया, तो कॉल it a day का मतलब क्या, स्थगित कर देना। अगला जो वर्ड है हमारा वो है कैच रेड हैंडेड।
कैच रेड हैंडेड का मतलब था रंगे हाथ पकड़े जाना या फिर अपराध करते हुए पकड़े जाना, ठीक है। तो देखो साफ साफ लिखा हुआ रेड हैंडेड मतलब खून से लथपथ हाथ, लाल हाथ। तो आपने आपको मर्डर करते टाइम में पकड़ लिया गया, मतलब क्या पकड़े गए आप, कैच रेड हैंडेड यानी रंगे हाथों। तो वही है to catch someone doing something illegal, कुछ भी गलत काम करते हुए पकड़े जाना, या फिर caught in the act of the committing the crime, या फिर क्राइम कमिट करते टाइम यानी क्राइम करते टाइम में आपको पकड़ा गया। अगला है grease the palm. Grease the palm का मतलब होता है मुट्ठी गर्म करना, मतलब रिश्वत देना, ठीक है। ग्रीज the palm, ठीक है। ब्राइब, ब्राइब का मतलब होता है रिश्वत। ग्रीज, अब देखो ग्रीज को याद करने का तरीका क्या है, ग्रीज को ग्रीस से याद रखो कि जब तक आप किसी के हाथ पे ग्रीस नहीं लगाते हो, ठीक है। अब के टाइम में जब तक आप किसी के समवन के किसी व्यक्ति के हाथ पे क्या नहीं लगाते हो, ग्रीस नहीं लगाते हो, ठीक है। पाम का मतलब हथेली, तो वो आपका काम नहीं करने वाला है। मतलब क्या बोलता है वो, हाथ में चिकना करो मेरा, थोड़ा हाथ थोड़ा मैं क्या कर दो, चिकना कर दो। तो ग्रीस the palm का मतलब क्या, मुट्ठी गर्म करना यानी कि रिश्वत देना। नेक्स्ट वर्ड है hand in glove. Hand in glove का मतलब होता है घनिष्ठ मित्र। देखिए हमारा जो अगला इडियम जो वो है हैंड इन ग्लव, मतलब क्या, घनिष्ठ संबंध होना या फिर घनिष्ठ मित्र होना, ठीक है। तो in close association, in part partnership the something dishonest, देखो क्या है घनिष्ठ संबंध याद करने का तरीका है हैंड इन ग्लव। तो जब भी क्या होता है, जब भी आजकल क्या हो रहा है कि जब भी कोई हमारे घर में आते हैं घनिष्ठ मित्र, तो हम क्या करते हैं, या तो हाथों में सैनिटाइजर लगाते हैं या फिर क्या करते हैं, ग्लव्स पहनते हैं, ठीक है। तो इस तरह से याद कर लो कि हैंड इन ग्लव का मतलब क्या, घनिष्ठ मित्र होना, ठीक है। In black and white, in black and white का मतलब होता है लिखित रूप से, ठीक है, इन राइटिंग। तो याद करने का तरीका क्या है, ब्लैक, ब्लैक का मतलब क्या है, इंक याद रखना है आपको, पेन याद रखना है। और व्हाइट का मतलब क्या है, व्हाइट का मतलब पेज याद रखना है, यानी आप ब्लैक पेन से व्हाइट पेज पे लिख कर दीजिए, लिखित रूप से दीजिए, इन राइटिंग में दीजिए, ठीक है। अगला है leave you in the lurch. Leave in the leave you in the lurch का मतलब होता है बिना सॉरी बीच मझधार में छोड़ देना, मतलब बीच परेशानी में छोड़ देना, उसी को कहते हैं लर्च, ठीक है। तो देखो leave someone in a helpless condition या desert someone in his difficulties, ये इसके वर्ड से याद रखने हैं। तो लीव्स का मतलब ही छोड़ देना है, leaves you in the lurch मतलब आपको कोई लर्च में छोड़ दिया, मतलब क्या किया, आपको कोई बीच मझधार में ही छोड़ दिया, ठीक है। तो वही होता है यहाँ पे, याद रखिएगा इसे। अगला जो इडियम जो हमारा वो है live from hand to mouth. Live from hand to mouth का मतलब होता है जैसे तैसे गुजर करना, ठीक है। अब देखो याद करने का तरीका क्या है, हैंड का मतलब होता है मुंह, माउथ का मतलब क्या होता है, सॉरी हैंड का मतलब हाथ और माउथ का मतलब क्या होता है मुंह। तो आप इतना कमा रहे हो, ठीक है, लिव का मतलब रहना, आप इतना कमा कर इतने ही में रह पा रहे हो कि आप हाथ से बस मुंह में खाना डाल रहे हो, ठीक है, हाथ से मुंह में खाना खा पा रहे हो, इससे अधिक आपके हाथों में पैसे नहीं आ रहे, मतलब क्या कर रहे हो आप, जैसे तैसे गुजर कर रहे हो, ठीक है। तो वही है to have enough money to live on and nothing extra, ठीक है, माइजरेबली और consuming daily what little is earn. तो यही सब आपको वर्ड्स याद रखने हैं। अगला है put one's foot down.
पुट वंस फुट डाउन का मतलब होता है दृढ़तापूर्वक विरोध करना या अपने अधिकार का दावा करना, ठीक है। पुट वंस फुट डाउन, तो याद करें कैसे, वंस का मतलब क्या, अपना, फुट का मतलब क्या, पैर, डाउन का मतलब नीचे, मतलब आपको कहीं पे भी हक जमाना होता है तो आप वहां पे पैर रख दो और आप बोलते हो ना कि अब मैंने यहाँ पे जमीन पे पैर रख दिया अपना, मतलब क्या हो गया, ये जमीन अब मेरी हो गई, मतलब आपने क्या किया, दृढ़तापूर्वक यानी जबरदस्ती से आपने वहां पे अपना हक जमा लिया। तो वही है take a firm stand, asserted his authority, not to yield और refuse very firmly to do something. तो ये सब इसके वर्ड से पुट वंस फुट डाउन का मतलब क्या हो जाएगा, अपना अधिकार जमाना, ठीक है। अगला जो हमारा इडियम्स है वो है sit on the fence. Sit on the fence का मतलब होता है द्विधा में होना, ठीक है। द्विधा में होना का मतलब दो परेशानियों के बीच होना। तो देखो क्या है वर्ड्स इसके, not to take sides in a dispute, halting between two opinions और रिमेन अनडिसाइडेड एंड अनश्योर। याद कैसे करेंगे, फेंस का मतलब होता है बाड़ा, ठीक है। बाड़ा का मतलब क्या, जो चारों तरफ से घेरा जाता है वो। तो आप देखो क्या है, एक लकीर है, ऐसे याद रखो कि बाड़ा का मतलब क्या, आपको भारत पाकिस्तान का बॉर्डर याद रखना है, ठीक है। तो कोई भी व्यक्ति क्या किया, भारत और पाकिस्तान के बीच के बॉर्डर पे बैठ गया। अब वो जब बैठ गया तो क्या कर पाएगा, वो दुविधा में हो गया कि अब कहाँ जाऊं, इधर जाऊंगा तो इधर वाले गोली मारेंगे, उधर जाऊंगा तो उधर वाले गोली मार देंगे। तो सिट ऑन the fence का मतलब क्या, दुविधा में होना, ठीक है। अगला है to be all at sea. To be all at sea का मतलब होता है कंजूस सॉरी कंफ्यूज होना, ठीक है। कंफ्यूज हो जाना मतलब आ, परेशानी होना, कंफ्यूज होना, असमंजस में हो जाना, ये सब वर्ड्स हैं इसके। तो देखो to be all at sea, puzzled, ठीक है, अ स्टेट टू ऑफ कंफ्यूजन और लॉस्ट एंड कंफ्यूज। याद करने का तरीका क्या बनेगा हमारा, देखो टू ऑल एट सी, तो ऑल एट सी का मतलब देखो सी का मतलब समुद्र और एट का मतलब क्या, पर। तो आप देखो जब भी समुद्र की तरफ देखते हो, समुद्र पर देखते हो और समुद्र की तरफ देखते हो तो आपके माइंड में क्या आता है कि ये समुद्र कितना बड़ा है, कितना विशाल है। आप असमंजस में पड़ जाते हो, कंफ्यूज हो जाते हो कि भाई समुद्र कितना बड़ा होगा, कहाँ तक गया होगा। तो वही है ऑल एट सी का मतलब क्या, पूरी तरह कंफ्यूज होना, पजल्ड होना, ठीक है। पजल खेलते टाइम में भी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ना। अगला है to pay through the nose. Pay through the nose का मतलब होता है भारी कीमत देना, ठीक है। तो देखो पे का मतलब क्या होता है, चुकाना। तो देखो उसने अपनी नाक, ऐसे याद रखो, उसने अपनी एक नाक नोज रिंग खरीदी थी, ठीक है, और जो नोज में पहनते हैं ना, नोज में, तो वो खरीदी थी और उसके लिए उसे भारी कीमत चुकानी पड़ी, ठीक है, भारी कीमत देना, pay an extremely high price. तो उसने अपने एक नाक में पहनने वाले आ, कोई भी ऑर्नामेंट खरीदा था या फिर ज्वेलरी खरीदी थी और उसके लिए पे, पे का मतलब क्या, चुकाना, उसने उसके लिए बहुत भारी कीमत चुकाई, ठीक है। अगला है टू पुल वंस लेग का मतलब होता है किसी की टांग खिंचाई करना, ठीक है। पुल का मतलब क्या होता है, खींचना, वंस का मतलब क्या, लेग। तो बहुत आसान सा वर्ड है, किसी की टांग खींचना या फिर किसी का मजाक उड़ाना। टू मेक फुल ऑफ या फिर playing a joke with in someone. अगला है To take to one's heel. To take to one's heel का मतलब होता है दुम दबाकर भाग जाना या फिर डर कर भाग जाना, ठीक है। तो देखो यहाँ पे याद करने का तरीका क्या है, टेक टू वंस हील का मतलब क्या है, आप कहीं पे भी कहीं से भी भागते हो तो क्या भागते हो, बोलते हैं ना कि सर पे पैर रख के भागा। सर पे पैर रख के भागा मतलब क्या, चप्पल और जूते जो है अपने सर पे लेकर के भागा, ठीक है। तो वही है हील। हील का मतलब क्या, सैंडल, याद रखो हील वाली सैंडल। तो वो जब भागी तो हील वाले सैंडल अपने सर पे रख के भागी, है ना। तो टू रन अवे या फिर रन अवे इन फियर या फिर रन ऑफ। अगला है ब्लेजिंग इन डिस्गाइज। देखो ब्लेजिंग इन डिस्गाइज का मतलब क्या होता है, तो देखो क्या होता है, ब्लेजिंग इन डिस्गाइज का मतलब होता है दुख के भेष में सुख, ठीक है, यानी दुख के रूप में सुख आना या फिर दुख के भेष में सुख का होना या फिर आना, ठीक है। तो देखो ब्लेजिंग का मतलब क्या होता है, ब्लेजिंग का मतलब होता है दुआएं, ठीक है। डिस्गाइज का मतलब क्या होता है, डिस्गाइज का मतलब होता है श्राप, ठीक है। तो आपको एक ऐसा वरदान मिला है, आपको एक ऐसा श्राप मिला है जिसमें छुपा हुआ वरदान हो, ठीक है, याद रखना, एक आपको ऐसा श्राप मिला है जिसमें छुपा हुआ वरदान भी है, तो वही है an an apparent misfortune that the eventually has a good result, a hidden favour, something that seems bad turns out to be good. ये सब आपको याद रखना है। अगला है a chip off the old block. इसका मतलब है जैसा बाप वैसा बेटा, ठीक है। तो देखो ओल्ड ब्लॉक का मतलब क्या होता है, देखो एक लकड़ी है, ठीक है, एक पेड़ है, तो इस पेड़ को जब काटा गया तो ब्लॉक इसी को बोलते हैं, पेड़ के जो पार्ट्स करते हैं ना उसी को ब्लॉक कहते हैं। तो चीप का मतलब टुकड़ा, आप यहाँ से काटो तो इसी पेड़ के जैसा दिखेगा, आप यहाँ से कट करो तो इसी पेड़ के जैसा दिखेगा, यहाँ से कट करो तो इसी पेड़ के जैसा दिखेगा, मतलब जैसा बाप वैसा बेटा, ठीक है, a chip off old block. तो देखो क्या है, reminds them of one's father या someone similar in character to one's father और रिजेम्बलिंग पेरेंट्स, पेरेंट्स की तरह दिखना। अगला है close fisted person. A close fisted person का मतलब होता है कंजूस व्यक्ति, ठीक है, कैसा व्यक्ति, कंजूस। तो देखो क्लोज फिस्टेड को याद करने का तरीका क्या है, फिस्टेड का मतलब होता है मुट्ठी और क्लोज का मतलब बंद, ठीक है। तो एक ऐसा व्यक्ति जो पैसों को अपने बिल्कुल मुट्ठी में बंद करके चलता हो, मतलब एक एक पैसे वो जो है फूक फूक के उड़ाता हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं क्लोज फिस्टेड पर्सन। याद हो गया, तो इसका याद रखिएगा अ माइजर। माइजर का मतलब क्या होता है, कंजूस। अगला जो हमारा इडियम है वो है अ मैन ऑफ स्ट्रॉ। क्या दिया हुआ है, अ मैन ऑफ स्ट्रॉ, ठीक है। तो अ मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब होता है कमजोर व्यक्ति या फिर महत्वहीन व्यक्ति। दो वर्ड्स याद रखना है, कमजोर व्यक्ति भी और क्या याद रखना है आपको, महत्वहीन व्यक्ति। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, स्ट्रॉ का मतलब क्या होता है, तिनका, ठीक है। स्ट्रॉ का मतलब क्या होता है, तिनका होता है। तो क्या होता है कि उसने उस आ, उसने उससे आ, उसने उसे अपनी लाइफ से ऐसे निकाल कर फेंक दिया जैसे कि चाय, चाय से क्या, तिनका, ठीक है। तो चाय में कभी कभी तिनका गिर जाता है, ठीक है, या फिर खाने में कभी कभी कोई भी डिश में तिनका गिर जाता है तो हम कैसे निकाल कर फेंक देते हैं। तो वही है मैन ऑफ स्ट्रॉ, वो इतना कमजोर व्यक्ति था कि उसने उसे तिनके की तरह फेंक दिया, ठीक है। तो वही है man of the no substance और अ वीक पर्सन। याद रखिएगा, इस पे ज्यादा ध्यान दीजिएगा, मैन ऑफ नो सबस्टांस यही ज्यादा आता है। अगला जो इडियम है हमारा वो है A white elephant, a white elephant का मतलब होता है महंगा और परेशानी का स्रोत, ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा महंगा होना, या सिंपली ऐसा याद रखो एक ऐसी वस्तु जिसके बदले आपको सिर्फ हानि ही हो, लाभ ना हो, ठीक है। तो देखो क्या है, अब एक वाइट एलिफेंट आपने खरीदा, एक सफ़ेद हाथी आपने खरीद तो लिया, लेकिन आपके पास उसका कोई यूज नहीं है, मतलब क्या वो महंगा है और आपको हानि पहुंचा रहा है, उससे कोई लाभ नहीं है, क्योंकि आपको उसके लिए डेली खाना लाना पड़ेगा, है ना, नहलाना पड़ेगा, सब कुछ बहुत सारी चीज़ें हैं। तो cost, costly and troublesome possession useless to its owner, यही इसको याद रखना है। अगला है अकलीज हील। अकलीज हील का मतलब होता है कम, कमजोर, ठीक है, कमजोर पहलू या कमजोरी, दो वर्ड याद रखना है, कमजोर पहलू या कमजोरी, ठीक है, अकलीज हील का मतलब। तो देखो अकलीज को याद रखो, हील का मतलब क्या याद रखो, कृष्ण भगवान की हील। तो कृष्ण भगवान ने अपना जो देह छोड़ा था, ठीक है, अपना देह जो त्याग किया था, वो कैसे भगवान ने किया था, तो एक निषाद का तीर जो है उनके हील में लग जाता है, मतलब क्या है, उनका जो बॉडी का सबसे कमजोर पार्ट था वो क्या था, उनकी हील थी। तो वही है अकलीज हील का मतलब क्या, अ वीकनेस और वल्नरेबल पॉइंट, ठीक है, मतलब कमजोर व्यक्ति या कमजोर चीज। अगला क्या है, add insult to injury. Add insult to injury का मतलब क्या होता है, तो एड इंसल्ट टू इंजरी का मतलब होता है जले पर क्या छिड़कना, नमक छिड़कना, ठीक है, जले पर नमक छिड़कना। तो देखो एड इंसल्ट मतलब एक इंजरी, एक व्यक्ति इंजर्ड हो गया है, मतलब घायल हो गया है, और आप पर, आप ऊपर से उस पर क्या कर रहे हो, उसका इंसल्ट कर रहे हो, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, जले पर नमक छिड़कने का काम कर रहे हो। तो वही है to further a loss with the mockery, to worsen an unfavourable situation, make a bad situation even worse, यानी कि एक आ, काम को और भी ज्यादा क्या कर देना, बुरा कर देना, जबले पर नमक छिड़कना। अगला है all moon sign. Moon sign का मतलब होता है दिखावटी, ठीक है। तो देखो क्या है, मून साइन को कैसे याद रखेंगे, मून साइन का मतलब होता है मून का चमकना, ठीक है, चांद का चमकना। तो चांद जो है, मून जो है, अपने लाइट से प्रकाशित नहीं होता है, ठीक है, वो किससे प्रकाशित होता है, तो वो सन के लाइट से प्रकाशित होता है। मतलब क्या, मून को अपना लाइट नहीं है, तो मून क्या दिखावटी लाइट देता है ना, मतलब उस लोग समझते हैं कि मून का लाइट है, लेकिन वो दिखावा कर रहा है, लाइट किसका है, तो सूरज का है। तो वही हो जाएगा ऑल मून साइन का मतलब दिखावटी, तो फार फ्रॉम the reality और कॉन्कोटेड और नॉनसेंस, आपको तीनों वर्ड याद रखने हैं। अगला है axe to grind. Axe to grind का मतलब होता है खुदगर्ज होना, ठीक है। एक्स टू ग्राइंड का मतलब क्या हो जाएगा, खुदगर्ज, या फिर आप बोल सकते हैं स्वार्थी व्यक्ति। देखो दो वर्ड याद रखने हैं आपको, एक तो खुदगर्ज याद रखना है निजी स्वार्थ के लिए, और दूसरा क्या याद रखना है कि सेल्फिश। तो देखो क्या है, एक्स का मतलब क्या होता है, एक्स का मतलब होता है कुल्हाड़ी, ग्राइंड का मतलब क्या होता है, ग्राइंड करना, कुल्हाड़ी को पजाना, तेज करना। अब देखो आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग बहुत सारे मित्र हो दोस्तों, आप लोग लकड़ियां काटने जा रहे हो जंगल, और एक पत्थर है, तो आप क्या बोलोगे, नहीं मैं ही इस पत्थर पे अपनी कुल्हाड़ी को पजाऊंगा, ठीक है, एक्स को ग्राइंड करूंगा। तो वहां पे आप क्या करो, सेल्फ मोटिव दे रहे हो, ठीक है, यानी सेल्फिश मोटिव दे रहे हो। तो वही है, या फिर ऐसे याद रखो कि आपके पास कुल्हाड़ी है तो आप बोल रहे हो नहीं मैं ही इस कुल्हाड़ी से लकड़ी काटूंगा, तो मतलब क्या आप खुदगर्ज हो रहे हो वहां पे, ठीक है। तो आप यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, तो a private interest to serve have a selfish interest, ठीक है, दो वर्ड्स आपको याद रखने हैं।
अगला जो इडियम है हमारा वो है ball is in your court. Ball is in your court का मतलब होता है जिम्मेदार होना, ठीक है, या फिर बॉल आपके पाले में होना, गेंद आपके पाले में होना, मतलब अब आप पे उसकी जिम्मेदारी है, ठीक है। तो देखो कोर्ट, आपने गेम खेला होगा बॉल और कोर्ट का मतलब क्या होता है कि जब भी आपके कोर्ट में बॉल आती है तो उसकी जिम्मेवारी आप पे होती है ना। जैसे आप फुटबॉल खेल रहे हो तो जब आपके पास बॉल आ जाए आपकी साइड में तो उसकी जिम्मेवारी है आपको कि आप उसको गोल करो, ठीक है। तो वही है, it is up to you to make the next decision और a step, to be responsible for further action, यानी जिम्मेदार होना। अगला है build castles in the air. तो build castles in the air का मतलब होता है हवाई किले बनाना या फिर हवाई महल बनाना, ठीक है। Day dream have the unrealistic idea to create impossible dream और होप। तो देखो बिल्ड कास्टलेस का मतलब क्या होता है, हवा महल बनाना। बिल्ड का मतलब क्या, बनाना। कास्टलेस का मतलब क्या होता है, महल। इन द एयर, आप हवा में महल बना रहे हो, मतलब क्या, आप दिन में ही सपना देख रहे हो, मतलब हवाई किले बना रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा कैरी द डे. देखो अगला जो इडियम जो हमारा वो है carry the day. Carry the day का मतलब होता है जीत हासिल करना, ठीक है। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, करी और डे का मतलब क्या, दिन। तो एक दिन करी, एक दिन मुझे करना है, क्या करना है, जीत हासिल करना है, ठीक है। कैरी द डे, ठीक है, याद रखिएगा कैरी द डे का मतलब करी, कैरी से याद रखो करी, मुझे क्या करना है, जीत हासिल करना है, करनी है तो करनी है एक दिन, तो वही जीत हासिल करना, ठीक है। अगला जो इडियम है हमारा आ, वो क्या है, देखो चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड का मतलब देखो होता है डरपोक। चिकन हार्टेड बहुत आसान सा वर्ड है जिसका मतलब डरपोक होता है। तो देखो चिकन का मतलब चिकन मुर्गी और हार्टेड का मतलब क्या, दिल। तो चिकन लोग का दिल क्या होता है, बहुत कमजोर होता है, ठीक है। आप देखना उसे पकड़ने जाओगे तो बिल्कुल भागेगी। तो वही है टिमिड और कवार्डली, इसके जो है वर्ड से हो जाएंगे, सिनोनिम से हो जाएंगे। अगला है कप पोटैटो। कप पोटैटो का मतलब होता है आलसी व्यक्ति। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, आप इमेजिन करो एक पोटैटो है, एक आदमी है जिसका शकल जो है बिल्कुल पोटैटो के जैसा है और वो इतना पोटैटो खाने लगा। ऐसे भी पोटैटो खाने से क्या होता है, पोटैटो में कार्ब्स होते हैं और पोटैटो से क्या होता है, वेट बढ़ता है, ठीक है, वजन बढ़ता है। तो एक व्यक्ति था जो कि पोटैटो खाना शुरू कर दिया और इतना पोटैटो खाया, इतना पोटैटो खाया कि वो बिल्कुल मोटा हो गया, उससे चला भी नहीं जाने लगा, मतलब क्या हो गया, वो आलसी हो गया, ठीक है। तो वही है lazy person, a person who watches too much television. बहुत ज़्यादा व्यक्ति क्या देखता है और टेलीविजन देखता हो, तो याद रखना इसको कि पोटैटो चिप्स खा करके वो क्या करता है, टेलीविजन देखता है। अगला है fair weather friend. Fair weather friend का मतलब स्वार्थी मित्र, ठीक है, यानी कि सुख के साथी जो दुख में साथ ना दे उसे कहते हैं फेयर वेदर फ्रेंड। याद करने का तरीका क्या है, फेयर का मतलब अच्छा और वेदर का मतलब क्या, मौसम, ठीक है। फ्रेंड का मतलब क्या, दोस्त, मतलब एक ऐसे दोस्त जो आपके सिर्फ अच्छे मौसम में साथ दे, ठीक है, और दुख में छोड़ दे, तो उसी को कहते हैं फेयर वेदर फ्रेंड। याद क्या क्या रखना है, friends in good time, support only when easy and convenient, और फ्रेंड्स who desert और डिजर्ट you in difficulties, या फिर अनरिलायबल फ्रेंड, ठीक है। इतने वर्ड्स आपको याद रखने हैं। अगला जो हमारा इडियम्स हो जाएगा वो है हमारा देखो In high spirit. In high spirit का मतलब है उत्साह से भरपूर होना, ठीक है। तो इन हाई स्पिरिट को याद करने के लिए याद रखना है आपको स्प्राइट से। तो देखो क्या है, स्प्राइट का आजकल जो एड्स दिखाए जाते हैं कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह के, ठीक है, तो क्या दिखाए जाते हैं कि बंदा स्प्राइट पी कर कहाँ से कूद गया, पहाड़ों पर से कूद गया। हाई का मतलब ऊंचे, ठीक है, ऊंचे पहाड़ों पर से कूद गया, उत्साह आ गया उसमें, ऐसा होता है, ठीक है, एडवर्टीजमेंट में। तो ये इन हाई स्पिरिट का मतलब क्या है, उत्साह से भरपूर, full of hope and enthusiasm, ठीक है, या फिर जॉयफुल, दोनों याद रखना है। अगला है in the nick of time. In the nick of time का मतलब क्या होता है, at the last possible moment या जस्ट इन टाइम, मतलब कि सही समय पर, ठीक है। तो निक, तो देखो निक का मतलब क्या होता है भोजपुरी में, निक का मतलब होता है अच्छा, ठीक है, निक लागेला मतलब क्या, अच्छा लगता है। तो निक का मतलब क्या, अच्छा, और टाइम का मतलब समय, मतलब क्या, सही समय पर, अच्छे टाइम पर, ठीक है। अगला है kill two birds with one stone, मतलब एक तीर से दो शिकार। तो ये देखो बिल्कुल आसान सा वर्ड है कि आपने एक पत्थर से दो पंछी को मार दिया, तो आसान सा है, एक तीर से दो शिकार किया आपने। तो देखो क्या है, to serve two purposes at one time, मतलब एक टाइम में आपने दो काम कर लिया। To achieve two result within a single effort, मतलब आपने एक एफर्ट से दो काम अचीव कर लिए। नेक्स्ट है मेडन स्पीच। मेडन स्पीच का मतलब होता है पहला भाषण, ठीक है, फर्स्ट स्पीच। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, मेडन को आपको याद रखना है मैदान, स्पीच का मतलब भाषण। तो मोदी जी ने गांधी मैदान में पहला भाषण दिया, मोदी जी ने अपना पहला भाषण कहाँ दिया, तो गांधी मैदान में दिया, ठीक है। तो मेडन स्पीच का मतलब क्या हो जाएगा, पहला भाषण। अगला है ऑफ एंड ऑन, ठीक है। ऑफ एंड ऑन का मतलब होता है कभी कभी, ठीक है। तो क्या होता है, कभी कभी जब हमारा फैन खराब हो जाता है तो कभी कभी फैन अपने आप ऑफ हो जाता है, कभी कभी ऑन हो जाता है, या फिर हमारे घर की लाइट, तो कभी कभी सबके घर में ऐसा हुआ होगा कि कोई भी लाइट ऐसी है जो कभी कभी ऑन हो जाती होगी अपने आप, कभी कभी ऑफ हो जाती होगी। तो ऑफ एंड ऑन का मतलब क्या, कभी कभी, ठीक है, ओकेजनली या फिर पीरियडिकली। अगला जो हमारा इडियम है वो है pull yourself together. Pull yourself together का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है शांत होना, भावनाओं पर नियंत्रण रखना या काम करना, नियंत्रण रखकर काम करना, ठीक है। इसका मतलब पुल योरसेल्फ टुगेदर। तो देखो क्या है, पुल का मतलब खींचना, योरसेल्फ का मतलब खुद, ठीक है। तो अपने आप को साथ साथ खींचिए, मतलब क्या, शांत रखिए और भावनाओं पर क्या रखिए, नियंत्रण रखिए, कंट्रोल रखिए, ठीक है। तो वही है to calm oneself down and begin to think और act appropriately, to keep working constantly with attention या फिर रिगेन कंपोजर। इतने वर्ड्स आपको याद रखना है। नेक्स्ट है speak and span. Speak and span का मतलब क्या होता है, साफ सुथरा। तो देखो जब भी आप क्या जाओ, जब भी आप जाओ पान खरीदने, क्या खरीदने जाओ, पान खरीदने जाओ, तो स्पीक का मतलब साफ साफ बोल दो कि आपको काला पीला मसाला चाहिए, ठीक है, साफ सुथरा मसाला चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरा पान लगाओ भाई। तो clean and tidy, speak and span याद रखना, ठीक है। अगला है strain every nerve. Strain every nerve का मतलब होता है हर संभव प्रयास करना या खून पसीना एक करना या फिर कठिन परिश्रम करना। तो देखो स्ट्रेन का मतलब होता है दबाना, ठीक है, कोई भी वस्तु या कोई चीज दबा देना, और नर्व का मतलब होता है नस, और एवरी का मतलब प्रत्येक। तो क्या होता है, जब कोई व्यक्ति बीमार पड़ता है और जब उसकी बीमारी पकड़ में नहीं तो डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर उसकी हर नस को दबा करके देखता है, यानी हर संभव प्रयास करके देखता है कि भाई इसे क्या बीमारी है, ठीक है। तो स्ट्रेन एवरी नर्व का मतलब क्या होता है, हर संभव प्रयास करना। अगला जो इडियम है हमारा टेक आफ्टर। टेक आफ्टर का मतलब तो होता है एक जैसा होना, ठीक है। टेक आफ्टर का मतलब क्या होता है, एक जैसा होना, टू रिजेंबल और सिमिलर टू। याद कैसे करेंगे, देखो टेक, टेक का मतलब लेना, आफ्टर का मतलब बाद में। तो देखो जो होता है कि एक राजा मरा, ठीक है, एक राजा मरा तो राजा के मरने के बाद यानी आफ्टर उसकी गद्दी कौन लेगा, तो जो व्यक्ति उस राजा के जैसा ही काम करेगा, यानी अपने बाप के जैसा ही काम करेगा, वही उस गद्दी को लेगा। तो टेक आफ्टर का मतलब क्या, एक जैसा होना, ठीक है। अगला है last straw. The last straw का मतलब होता है स्थिति को असहनीय बनाने वाली आखिरी परेशानी, इसी को बोलते हैं लास्ट स्ट्रॉ, ठीक है। तो ऐसे याद रखो लास्ट स्ट्रोक, ठीक है, स्ट्रोक याद रखो। तो जो ड्रिंक करता है ना उसी को स्ट्रोक बोलते हैं, ठीक है। तो बोलते हैं ना एक स्ट्रॉ ले आओ, स्ट्रोक लेके आओ, वही है। तो आपने बहुत ड्रिंक किया, ठीक है, लेकिन आप फिर भी क्या थे, कंट्रोल में थे, लेकिन आपने जैसे ही लास्ट स्ट्रॉ लिया, ठीक है, आप बिल्कुल नियंत्रण से बाहर हो गए, आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। मतलब क्या, स्थिति को असहनीय बनाने वाली आखिरी परेशानी वही थी आपकी। तो याद रखिएगा लास्ट स्ट्रॉ का मतलब क्या, स्थिति को असहनीय बनाने वाली आखिरी परेशानी। Final probably, uh, final problem in the series, a minor difficulty but coming on top of a series of difficulty that makes a situation unbearable. अगला जो इडियम है वह है हमारा throw in the towel. Throw in the towel का मतलब क्या होता है, थ्रो इन द टॉवल का मतलब होता है हार मान लेना, ठीक है। थ्रो इन द टॉवल, हार मान लेना। तो देखो acknowledge defeat, to defeat defeat, to admit defeat और फेलुअर, ये इसका जो है वर्ड्स आएंगे, SYNONYMS आएंगे, आंसर आएंगे। तो देखो थ्रो, थ्रो का मतलब क्या होता है, फेंकना। टावल का मतलब क्या होता है, टावल का मतलब जो होता है तौलिया, ठीक है। तो क्या है कि तौलिए के लिए लड़ाई हो रही थी, ऐसा याद रखो, तौलिए के लिए लड़ाई हो रही थी, मतलब क्या, तौली पकड़ के लोग क्या कर रहे थे, दो जो फैमिली थी दो पार्ट में बटे हुए थे, एक तौलिया उधर खींच रहा था, राइट साइड में खींच रहा था, और एक तौलिया लेफ्ट साइड में खींच रहा था, यानी इधर इधर रस्सा कस्सी चल रही थी। तो क्या हुआ, जिधर तौलिया जाएगा वही जीतेगा ना, तो वही है थ्रो तौलिया। तो ए ने तौलिया फेंक दिया, मतलब ए ने तौलिया हार दिया, ठीक है, मतलब हार मान लिया और ए ने तौलिया फेंक दिया। तो थ्रो इन द टॉवल का मतलब क्या, हार मान लेना। नेक्स्ट है to bring in light. Bring in light का मतलब होता है किसी को भी प्रकाश में लाना या फिर रहस्य उजागर करना, ठीक है। तो bring to light, to reveal, reveal करना। तो देखो क्या है, हम बोलते हैं ना कि मुझे अंधेरे में मत रखो, हम किसी को भी बोलते हैं मुझे अंधेरे में मत रखो, क्या बात है, सच सच बताओ। तो ये ब्रिंग टू लाइट मतलब क्या, उजागर करो, रहस्य उजागर करो, मुझे बताओ, ठीक है। अगला है to get into hot water. To get into hot water का मतलब है मुसीबत में पड़ना, ठीक है। टू गेट इनटू ट्रबल, याद करने का तरीका बिल्कुल देखो आसान है। हॉट वाटर मतलब आप क्या गए, गर्म पानी में आप कूद गए तो आपको क्या होगा, आप परेशानी में पड़ गए, मतलब मुसीबत में हो गए। अगला है जंप ऑन the बैंड वैगन, ठीक है, to jump on the bandwagon का मतलब होता है बहती गंगा में हाथ धो लेना, ठीक है। अब देखो क्या है, ऐसे याद रखो कि बैंड वैगन को याद रखो बैगन से, वैगन जहाँ पे भी याद आए तो आपको याद रखना है बैगन से, ठीक है। और जंप का मतलब क्या, कूदना, ठीक है। और बैंड का मतलब क्या, बंद, बी एन डी बंद। तो क्या था, एक सब्जी वाला था जो कि शाम में अपना दुकान बंद करने वाला था, ठीक है। तो वो बैगन बेच रहा था और अपनी दुकान को शाम में बंद करने वाला था। तो उसने जो बैगन है वो दो रुपये किलो कर दिया कि दो रुपये किलो बैगन, दो रुपये किलो बैगन। तो जितने भी पब्लिक थे उन्होंने क्या किया, सब कूद पड़े, यानी सबने क्या किया, बहती गंगा में हाथ धो लिया कि लाओ भाई दो रुपये किलो मिल रहा है तो ले लो। ऑप्शन क्या है, to follow popular trends, get involve in an activity because it is likely to succeed. Next word है to keep someone's at arm's length, मतलब क्या, पर्याप्त दूरी बनाए रखना या दूर से सलाम करना, ठीक है, दूरी बनाना। ऑप्शन जो इसके SYNONYMS है वो है to be at the distance with someone, to avoid someone, avoiding too much closeness. तो देखो to keep someone's at arm's length, arm's length का मतलब क्या होता है, एक हाथ की दूरी। तो जब भी हम किसी से क्या करते हैं, जब भी नफरत करते हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं, तुम मेरे से एक हाथ दूर ही रहना। मीन्स क्या, someone at arm's length, to keep someone at arm's length, किसी से दूरी बनाना। नेक्स्ट हमारा वर्ड है make the, to make both ends meet. To make both ends meet का मतलब होता है किसी तरह से गुजर बसर करना। अब यहाँ पे देखो मेक का मतलब बनाना, बोथ एंड्स का मतलब क्या, बोथ एंड्स का मतलब सुबह में भी और शाम में भी। हाँ, मीट में मिलना मतलब कोई व्यक्ति इतना कमा रहा है कि वो सिर्फ सुबह में उसको खाना मिल पा रहा है और शाम में खाना मिल पा रहा है, ठीक है। तो वही क्या कर रहा है, किसी तरह से वो अपना गुजर बसर कर रहा है। To live within one's income, live within means और manage expenses with just enough funds. अगला जो इडियम है हमारा वह है to make up one's mind, मतलब होता है निश्चय करना, ठीक है। बहुत आसान सा वर्ड है कि अपने माइंड को उसने क्या कर लिया, मेकअप कर लिया और निश्चय कर लिया कि ये काम मुझे करना है, मीन्स क्या करना है, करना है, ठीक है। To decide what to do और डिसाइड फर्मली। नेक्स्ट इडियम है हमारा टू मिस द बोट या बस। तो मिस द बोट या बस का मतलब होता है मौका गंवा बैठना, ठीक है, मौका गंवा बैठ बैठना या फिर अवसर खो देना। तो देखो मिस द बस मतलब आपको कहीं पे भी कहाँ जाना था, आपको मीटिंग में जाना था या फिर कहीं पे भी फॉर इंटरव्यू, आपको इंटरव्यू के लिए कहीं जाना था और वो एक ही बस थी, लास्ट बस थी और आपने उसको भी मिस कर दिया, मतलब क्या आपने मौका खो दिया, आपने अपनी जो आपको मौका मिला था जॉब का इंटरव्यू का आपने खो दिया। तो to miss an opportunity, loss an opportunity, दो वर्ड्स को याद रखना है, मिस एन अपॉर्चुनिटी और लॉस एन अपॉर्चुनिटी। नेक्स्ट है to put up with. Put up with का मतलब होता है टू टॉलरेट, यानी कि बर्दाश्त करना, ठीक है, किसी को झेलना, बर्दाश्त करना, टू पुट अप विद। तो टॉलरेट, यहाँ पे देखो पुट अप विद एक जो है फ्रेजल वर्ब है, ठीक है। तो ऐसे याद रखो, पुट से मैंने बताया था फ्रेजल वर्ब में, पुट से याद रखना पुत्र और अप से क्या याद रखना आप, तो आप कैसे बर्दाश्त कर लेते हो पुत्र, ठीक है। तो पुट अप विद मीन्स क्या, बर्दाश्त करना।
नेक्स्ट इडियम है to take one's hats off, मतलब होता है किसी की प्रशंसा करना। To take one's hat off का मतलब क्या, अपनी, देखो जब भी क्या होता है कि किसी की तारीफ की जाती है तो आपने बहुत सारे सीन्स में देखा होगा, तो जब भी किसी की तारीफ करते हैं ना लोग तो अपनी टोपी आगे में रख करके झुक जाते हैं, मतलब क्या, तारीफ करते हैं उसकी, क्या करते हैं, तारीफ करते हैं, ठीक है। तो वही है टेक और to take one's hat off का मतलब क्या, किसी से प्रशंसा करना, ठीक है, टू एडमायर समवन या फिर कॉन्ग्रेचुलेशंस टू। नेक्स्ट जो इडियम है हमारा वो है टू टेक्स टू हार्ट, दिल पर ले लेना, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होना या फिर किसी भी बात को दिल पर ले लेना। तो देखो वही है, टेक का मतलब लेना, हार्ट का मतलब दिल, तो उसने क्या किया, मेरी बातों को दिल पर ले लिया। हाँ, जो इडियम से SYNONYMS है इसके याद करना है आपको क्या, टू ग्रीव ओवर या फिर टू बी ग्रेटली अफेक्टेड या फिर to consider something very seriously, इतने आपको मीनिंग याद रखना है। नेक्स्ट वर्ड है turn a blind eye. Turn a blind eye means क्या होता है, अंधा बन जाना, ठीक है, अनदेखा करना, सिंपली आंखें होते हुए भी क्या होना, अंधा बन जाना, अनदेखा करना, यही बोलता है। तो टर्न, टर्न का मतलब क्या, टर्न का मतलब पलट जाना, ब्लाइंड आई का मतलब क्या, अंधे की तरह। तो वो मुझे देख करके बिल्कुल पलट गया, अंधे की तरह पलट गया, मतलब जैसे उसने मुझे देखा ही नहीं। तो ये टू इग्नोर अ सिचुएशन, ठीक है, फैक्ट और रियलिटी, ये इसके वर्ड्स हैं, टू इग्नोर अ सिचुएशन या फैक्ट और रियलिटी मीन्स अंधा बन जाना। Next word is a bird's eye view. Bird's eye view means होता है ऊंचाई से विस्तृत दृश्य, मतलब क्या, ओवरव्यू, ठीक है। ओवरव्यू का मतलब क्या, बहुत ही सरसरी निगाह से देखना, ऊपर से देखना। तो देखो क्या है, ऊंचाई से विस्तृत दृश्य बोल सकते हैं हम इसे। तो बर्ड्स मीन्स क्या, बर्ड्स मीन्स याद रखो ईगल, चील, ठीक है, या फिर बाज, बाज की नज़र बोलते हैं ना, बाज की चीते की चाल और बाजीराव की तलवार पे संदेह नहीं करते, तो वही है। तो बर्ड्स लोग क्या करते हैं, ओवरव्यू देते हैं, ऊंचाई से विस्तृत दृश्य रखते हैं, ठीक है, कि नीचे में कौन सा जानवर मरा पड़ा है और उसे फिर बाज लोग खा जाते हैं, चील लोग खा जाते हैं। तो यह general view from above. Next है केक वॉक। और केक वॉक का मतलब था अत्यंत आसान या फिर अत्यंत सरल काम। तो देखो केक वॉक, अब आपको बोला जाए, दो एग्जाम्पल देता हूँ आपको मैं। एक आपको बोल दिया जाए कांटों पे वॉक करना है, कांटों पे चलकर बताओ, ठीक है, और दूसरा बोलूँगा केक पर चलकर बताओ। तो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल किस पे होगा, तो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल जो होगा वो होगा केक पे, मतलब क्या आसान कार्य लगेगा ये। तो वही है समथिंग वेरी इजी और an easy achievement extremely easy, ठीक है, इसके मीनिंग हो जाएंगे। नेक्स्ट है अ फुल्स पैराडाइज। अब फुल्स पैराडाइज का मतलब क्या होता है, देखो वर्ड जो दिया हुआ है अ फुल्स पैराडाइज, जिसका मतलब होता है कि हवाई महल, ठीक है, हवाई महल बनाना, परेशानी नहीं जानने पर खुशी की स्थिति, इसको बोलते हैं अ फुल्स पैराडाइज। तो देखो फुल्स पैराडाइज, पैराडाइज का मतलब क्या होता है, पैराडाइज का मतलब होता है स्वर्ग, ठीक है, फुल्स का मतलब मूर्ख, तो बोल सकते हैं कि मूर्खों का स्वर्ग। तो मूर्खों का ऐसा लगता है कि वो कहाँ जाएंगे, मरने के बाद स्वर्ग जाएंगे, मतलब क्या कर रहे हैं वो, हवाई महल बनाते हैं, ठीक है, मतलब अभी से ही सोचने लगते हैं कि मुझे कहाँ जाना है, स्वर्ग जाना है। तो ये being happy for foolish reasons, a state of the happiness based on a person not knowing about the potential trouble, मतलब उसे अभी से ही पता चल रहा है कि आगे क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, और स्वर्ग जाने की सोच रहा है।
नेक्स्ट वर्ड है लाफिंग स्टॉक। लाफिंग स्टॉक का मतलब होता है हंसी का पात्र। देखो लाफिंग का मतलब ही होता है हंसना। अब आप किसी पे क्यों हंसोगे? क्योंकि वो क्या है, मजाक का विषय है, तभी आप उस पर क्या करोगे, हंसोगे, ठीक है। तो एन ऑब्जेक्ट और ऑफ लाफ्टर या फिर एन ऑब्जेक्ट ऑफ रिडिक्यूल। अगला जो इडियम है हमारा अ मैन ऑफ लेटर्स। देखो अ मैन ऑफ लेटर्स का मतलब होता है विद्वान व्यक्ति। तो पहले क्या था, पहले के लोग गांव में क्या होते थे, बहुत कम पढ़े लिखे होते थे, बहुत पहले कम पढ़े लिखे होते थे। तो कोई ऐसा व्यक्ति होता था गांव में जिसको लेटर पढ़ना आता था, तो सब लोग कहाँ जाते थे, उसी के पास लेटर पढ़वाने जाते थे। तो वो क्या होता था, विद्वान व्यक्ति होता था, सब उसे क्या समझते थे, विद्वान समझते कि बहुत ही क्या है, विद्वान है। तो इसका जो मीनिंग है वो है proficient in the literacy art, ठीक है, यानी कि जो विद्वान हो। अगला जो इडियम है हमारा वो है a needle in a haystack. A needle in a haystack का मतलब है घास के ढेर में सुई। तो देखो हे स्टैक का मतलब ही होता है घास, ठीक है, जो क्या कट्टू भी बोलते हैं गांव में, ठीक है, कट्टू बोलते हैं मतलब खरपतवार बोलते हैं। तो उसमें एक अगर सुई गुम हो जाए तो उसी को बोलते हैं कि घास के ढेर में सुई खोजना, ऐसी चीज जिसे ढूंढने में परेशानी हो। तो देखो नीडल हेयर स्टैक याद कर लो, बिल्कुल हेयर स्टैक का मतलब घास, नीडल का मतलब सुई। तो something that is very difficult to locate, attempting something impossible. अगला है पीस ऑफ केक। और पीस ऑफ केक का मतलब होता है बच्चों का खेल। तो देखो अगर आप बच्चों को बोल दो बाबू केक खा ले तो वो तुरंत खा लेगा, लेकिन आप बोलो बाबू मिर्ची खा ले, वो मिर्ची नहीं खाएगा, क्योंकि मिर्ची खाना उनके लिए बहुत कठिन कार्य हो जाएगा, ठीक है, डिफिकल्ट टास्क। लेकिन केक खाना बहुत आसान काम हो जाएगा। तो वेरी इजी टास्क यानी बच्चों का खेल, ठीक है। नेक्स्ट है एबव बोर्ड। एबव बोर्ड का मतलब होता है स्पष्ट एवं ईमानदारी भरा या फिर ईमानदार। याद कैसे करेंगे, एबव का मतलब पर और बोर्ड का मतलब क्या, बोर्ड का मतलब पढ़ाने वाला बोर्ड। तो कोई भी टीचर जब बोर्ड पे पढ़ाता है तो वो ईमानदारी से पढ़ाता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ईमानदारी से पढ़ाता है। मैं तो बिल्कुल ईमानदारी से पढ़ाता हूँ। तो वही है honest and frank without any secret, above board. अगला जो इडियम है हमारा वो है action speak louder than words. मतलब क्या, कथनी से अधिक करनी बोलती है। मतलब कथनी से आ, कथनी से अधिक करनी बोलती है, मतलब क्या, जो व्यक्ति ज़्यादा बोलता नहीं हो लेकिन हाँ करता ज़्यादा हो, ठीक हो, कम बोलता हो और ज़्यादा करता हो, ठीक है। तो वही ये action speak louder than words, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है, उसी को बोलता है ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे, ठीक है। मतलब पहले ही से हल्ला नहीं करना चाहिए, ठीक है, हमें इतनी मेहनत करनी चाहिए कि हमारी सफलता ही क्या कर दे, शोर मचा दे। तो वही इससे रिलेटेड वर्ड्स हैं कि action speak louder than words, ठीक है। What you do is more important than what you say, मतलब वही इंपॉर्टेंट है जो आप करते हो, वो नहीं कि जो आप सिर्फ कहते हो। तो याद रखिएगा what you do reveals the real you और इंटेंशन can जज बाय पीपल्स एक्शन। मतलब क्या है, इंटेंशन जो है किसी के आ, करने से पता चलता है, उसके कहने से नहीं। अगला है ऑल ईयर्स।
देखो अगला जो इडियम है हमारा वो है ऑल ईयर्स। ऑल ईयर्स का मतलब होता है सुनने को पूरी तरह उत्सुक होना, सुनने को पूरी तरह उत्सुक, ठीक है, गौर से सुनना। तो देखो ऑल ईयर्स मतलब आपके जितने भी कान है सारे कान खोल करके सुन लो। हम बोलते हैं ना सब अपने कान खोल करके सुन लो, मतलब क्या, गौर से सुनो। तो वह ये लिसनिंग इंटेंसली और वेरी अटेंटिव। अगला है an iron will. An iron will का मतलब होता है मजबूत दृढ़ संकल्प या फिर मजबूत इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति, ठीक है, अ फर्म ओपिनियन या फिर अ स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन। याद कैसे करेंगे, देखो आयरन का मतलब क्या होता है, आयरन का मतलब होता है लोहा, विल का मतलब क्या होता है, इच्छा। तो जो लौह पुरुष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनकी क्या थी, बहुत ही दृढ़ इच्छा शक्ति थी। तो एन आयरन will जहां पे भी है आपको यह क्या याद रखना है कि मजबूत दृढ़ इच्छा शक्ति या फिर संकल्प। अगला जो इडियम जो वो है an open book. An open book का मतलब होता है खुली किताब होना, ठीक है। तो देखो ओपन का मतलब क्या होता है, खुला, बुक का मतलब क्या, किताब। तो बोलते हैं ना कि मैं एक ओपन बुक हूँ, मतलब मेरे अंदर कोई भी जो है रहस्य छुपा हुआ नहीं है, ठीक है, बिल्कुल ओपन बुक हूँ, खुला किताब हूँ, ठीक है। तो one that held no secrets या फिर one about whom it is easy to know everything, यही इसके राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट जो है a hard as a nail. A hard as hard as a nail का मतलब होता है भावहीन, ठीक है, भावनाहीन या भावहीन दोनों इसका मतलब है। तो देखो क्या है कि हमारा नेल क्या है, बहुत हार्ड है, उसमें कोई भावना नहीं, इसीलिए हम उसे कट कर देते हैं ना। हमारा जो नाखून है उसमें कोई भावना है, कोई फीलिंग है, नहीं है, तो हम उसे क्या करते हैं, हर वीक क्या करते हैं, कट कर देते हैं। तो वही है इमोशनलेस, ठीक है, अनरिलेंटिंग और टू हैव नो फीलिंग। अगला है at daggers drawn. At daggers drawn का मतलब क्या होता है, दुश्मनी, ठीक है, इनेमीज और हॉस्टाइल। याद करने का तरीका क्या है, देखो डैगर्स का मतलब क्या होता है, तलवार। देखो तलवार होती है ऐसे और फिर इधर से ऐसे, यानी कि उनके बीच क्या है, बिल्कुल उन्होंने तलवारें खींच ली। ड्रॉन का मतलब क्या होता है, ड्रॉन का मतलब होता है खींचना, और डैगर्स का मतलब क्या, कटार या तलवार। तो बोलते हैं ना कि उसने युद्ध के लिए अपनी तलवार खींच ली, मतलब क्या, दुश्मनी से के लिए, यानी दुश्मनों से लड़ाई करने के लिए, तो हॉस्टाइल और इनेमीज। अगला है एट सी। एट सी का मतलब होता है परेशान होना या कंफ्यूज होना। तो मैंने पहले ही बताया कि जब भी आप समुद्र देखते हो तो आप परेशान हो जाते हो, कंफ्यूज हो जाते हो कि यह समुद्र कितना बड़ा है। तो एट अ लॉस, परप्लेक्स और कंफ्यूज, ये इसके वर्ड्स हैं, मीनिंग है। अगला है at a snail's pace. At a snail's pace का मतलब होता है बहुत धीरे धीरे या धीमी गति से, ठीक है। तो देखो क्या है, स्नेल्स का मतलब क्या होता है, घोंघा, ठीक है। गांव का मैं देखा होगा आपने, एक घोंघा होता है, ठीक है, उसको स्नेल भी कहते हैं, जो पानी में मिलता है, कीचड़ में मिलता है। तो उसका जो पेस है, पेस का मतलब गति, उसकी गति बहुत धीरे होती है, बहुत धीमे धीमे बढ़ता है, तो वही है बहुत धीरे से। अगला जो इडियम है हमारा वो है बैकसीट ड्राइवर। बैकसीट ड्राइवर का मतलब होता है बिना ज्ञान के मामलों में दखल देना, मतलब क्या, बिना मांगे सलाह देना, ठीक है। बैकसीट ड्राइवर उसी को बोलते हैं, ठीक है। तो देखो क्या है कि inter interfering in affairs without having knowledge, ठीक है, तो देखो क्या है कि जब भी लोग गाड़ी पे बैठते हैं, ऐसे याद रखो कि जब भी लोग गाड़ी पे बैठते हैं पीछे, तो क्या करते हैं, ड्राइवर को बिना मांगे सलाह देते हैं कि टर्न राइट टर्न लेफ्ट, मतलब आगे मुड़ जाओ पीछे मुड़ जाओ, ठीक है, या फिर लेफ्ट चलो दाएं चलो बाएं चलो। तो वही ड्राइवर बोलेगा कि मुझे बिना मांगे सलाह मत दो, बैक सीट ड्राइवर्स, याद हो गया। अगला है be glad to see the back off. तो देखो be glad to see the back off का मतलब होता है व्यक्ति के जाने से खुश होना, खुश हो जाना, ठीक है। मतलब कोई व्यक्ति चला गया और आप खुश हो गए, तो वही be to glad see the back off, मतलब बैक ऑफ का मतलब जाना और ग्लैड का मतलब क्या, खुश, और सी का मतलब देखना। मतलब कोई व्यक्ति क्या है चला जा रहा है, मतलब जा, जा रहा है, आप उसे देख देख के खुश हो रहे हो, तो वही है be happy when a person leaves. अगला है be in the air. Be in the air का मतलब होता है विचाराधीन, ठीक है। When an emotion और idea is on everyone's mind under consideration still to be settled, मतलब विचाराधीन है, कोई भी बात जो है विचाराधीन है, अभी उस पर विचार किया जा रहा है, तो उसे को बोलते हैं कि हवा में बातें मत करो, मतलब बी इन द एयर, हवा में, ठीक है, तो वही है विचाराधीन। अगला जो हमारा इडियम्स है वो है bent over backwards. Bent over backwards का मतलब हर संभव प्रयास करना, ठीक है। तो बेंड, बेंड का मतलब क्या होता है, बेंड का मतलब झुक जाना, ठीक है, बेंड याद रखो, बेंड याद रखो। और ओवर का मतलब क्या, ओवर का मतलब ऊपर, बैकवर्ड का मतलब क्या, पीछे। तो ऐसा याद रखो कि वो जो है हर, हर काम करने की कोशिश कर रहा है या हर संभव प्रयास कर रहा है कि वो बेंड हो जाए, मतलब क्या हो जाए, झुक जाए, पीछे झुक जाए। देखो बॉडी को जब लोग फ्लेक्सिबल बनाते हैं, योगा करते हैं, तो बैकवर्ड झुकने के लिए वो क्या करते हैं, बहुत प्रयास करते हैं, करते हैं ना अपने शरीर को लचीला बनाने के लिए। तो ये बेंड ओवर बैकवर्ड्स का मतलब क्या, हर संभव प्रयास करना। To make every effort to achieve something specially to be fair और helpful, to exert a lot of effort toward some end और try to accommodate and please someone. इतने वर्ड्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। अगला है bite the dust. Bite the dust का मतलब क्या होता है, तो बाइट द डस्ट का मतलब धूल चाटना, ठीक है। धूल चाटना का मतलब क्या, हार जाना। तो देखो बाइट, बाइट का मतलब खाना, डस्ट का मतलब धूल, तो सफर और डिफीट और टू डाई, बहुत आसान सा वर्ड है ये। अगला है cut to the chase. Cut to the chase का मतलब होता है मुद्दे पर आना। अब देखो क्या है, चेस का मतलब क्या, चेस का मतलब याद रखो चेस खेलना, ठीक है। ऐसे चेस का मतलब पीछा करना होता है। और क्या है, ऐसा बोल सकते हो, देखो चेस का मतलब पीछा करना, कट का मतलब कटना, ठीक है। अब कोई भाग रहा था, कोई व्यक्ति भाग रहा था, कोई से क्या कर रहा था, पीछा कर रहा था, चेस कर रहा था उसको। अब क्या हुआ, एक रास्ते से गाड़ी आई, ठीक है, इधर से एक व्यक्ति भाग रहा था और रास्ते से गाड़ी आई, यहाँ पे आके लगा दिया और उसने कहा कि अब क्या मुद्दे पर आओ, बात क्या है, क्यों भाग रहे हो तुम। तो कट टू द चेस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, मुद्दे पर आना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो डाई इन हार्नेस। ये बहुत आसान सा वर्ड है, ठीक है। डाई इन हार्नेस का मतलब होता है सेवा में रहते हुए मर जाना, मतलब क्या है, कार्य करते हुए मर जाना, ठीक है, काम करते हुए मर जाना, इसी को कहते हैं डाई इन हार्नेस। याद करने का तरीका क्या है, हार्नेस के याद रखो हरासमेंट से, ठीक है। हरासमेंट का मतलब क्या, थक जाना, ठीक है। तो कोई व्यक्ति कब थकता है, काम करते टाइम में थक जाता है, तो काम करते करते क्या हो गया, मर गया, मतलब क्या, कार्यकाल के दौरान ही वो मर गया, ठीक है।
तो died while working, to die while in service, ये इसके राइट आंसर हो जाएंगे। अगला है draw a blank. Draw a blank का मतलब होता है खाली हाथ लौटना, ठीक है। तो देखो ड्रॉ का मतलब क्या है, ड्रॉ का मतलब ड्रॉ करना, ठीक है। अब ब्लैंक का मतलब क्या, खाली। तो याद रखो ब्लैंक का मतलब खाली दिया हुआ है तो साफ है, खाली हाथ लौट गया कोई व्यक्ति, यानी टू बी अनसक्सेसफुल और फाइंड नो फेवर। याद करेंगे, देखो ड्रॉ का मतलब क्या, ड्रॉ करना, ब्लैंक का मतलब खाली पेपर। तो उसे दिया गया था एक खाली पेपर ड्रॉ करने के, लेकिन वो पेपर जो है खाली ही रह गया, मतलब क्या हुआ गया, वो अनसक्सेस हुआ पेंटिंग करने में या फिर ड्रॉ करने में, ठीक है। अगला जो इडियम है वो है every dark cloud has a silver lining. मतलब क्या कि निराशा में भी आशा की झलक होती है। मतलब क्या, जब देखो जब भी होता है ना, जब भी बोलते हैं ना कि चारों जब दर, एक दरवाजा बंद होता है तो दूसरा दरवाजा भगवान खोल देता है, तो वही है कि every dark cloud have a silver lining, मतलब निराशा में भी आशा की झलक होती है। तो याद रखो डार्क क्लाउड का मतलब बादल और सिल्वर लाइनिंग का मतलब बिजली। तो देखो अंधेरे में भी क्या है, लाइटिंग है, बिजली है, तो वही बात हो गई कि मतलब क्या, निराशा में भी आशा होगी। तो every unpleasant situation has a positive side, difficult times will end to be better days, ठीक है, या फिर something promising is there is any difficult situation. अगला है आई वॉश। अगला इडियम जो है वो है आई वॉश। आई वॉश का मतलब क्या होता है, आई वॉश का मतलब होता है धोखा देना, ठीक है, या फिर आंखों में धूल झोंकना। तो देखो आपको आई वॉश करने की जरूरत कब पड़ती है, जब कोई आपको धोखा देता है, ठीक है। आई वॉश, आई वॉश, वॉश का मतलब धोना, आई का मतलब आंख। तो आपको आंखें धोने की जरूरत जब पड़ती है जब आपकी आंखों में कोई धूल झोंक दे या फिर धोखा दे दे, तो आर डिसेप्शन। अगला है फॉल फ्लैट। फॉल फ्लैट का मतलब होता है असफल हो जाना। फॉल फ्लैट का मतलब क्या होता है, असफल हो जाना, ठीक है। तो देखो क्या है फॉल, फॉल का मतलब गिरना, फ्लैट का मतलब चपटा। तो आपको कोई एक ऐसी वस्तु दी गई है, इंपॉर्टेंट वस्तु, कि उसे गिराने पे वो चपटा हो जाएगा, ठीक है, वो गिरने पे चपटा हो जाएगा। तो आप देखो एक गेंद है, ठीक है, गेंद दी हुई है, बिल्कुल कोई ऐसी पदार्थ की बनाई हुई है, मटेरियल की, गिरने से चपटे हो जाएगी, ठीक है। मिट्टी का बर्तन समझ लो दिया हुआ है, तो वो आपको लेके जाना है कहीं पे घर पे, और कहा गया है कि आप इसे लेके जाओ, लेकिन रास्ते में वो गिर गया और ये फ्लैट हो गया, मतलब क्या चपटा हो गया गिर के, तो मतलब क्या हो गया, आप असफल हो गए ना उसे घर ले जाने में। अगला जो हमारा इडियम है वो है फीदर इन वंस कैप। देखो फीदर इन वंस कैप का मतलब है, होता है कोई भी अचीवमेंट पाना या फिर चार चांद लगाना, ठीक है। तो देखो क्या है, फीदर का मतलब पंख, वंस कैप का मतलब क्या, अपना जो टोपी है। तो किसी की टोपी में ऐसे याद रखो, किसी के टोपी पे सितारे लगना या फिर किसी के कंधे पे सितारे लगना, मतलब क्या चार चांद लगना। तो वही यहाँ पे फीदर इन वंस कैप का मतलब किसी की टोपी में क्या लग गया है, पंख लग गया, मतलब क्या बिल्कुल चार चांद लग गया, पहले से बेहतर हो गया। तो a new and additional distinction and achievement, ये भी याद रखना है, ठीक है, एन अचीवमेंट ही आपको याद रखना है। और अगला है an accomplishment to be proud of.
अगला है फॉर गुड। फॉर गुड का मतलब होता है सदा के लिए या फिर हमेशा के लिए, ठीक है। तो देखो परमानेंटली और फॉर एवर, तो देखो हमें हमेशा क्या लेना चाहिए, अच्छा गुड लेना चाहिए, या फिर हमें अच्छे गुड के तरफ आकर्षित होना चाहिए क्योंकि वो सदा के लिए चलेगा, ठीक है। और आप सस्ती चीज़ों की तरफ जाओगे तो वो बुरी होंगी, ठीक है, वो सदा नहीं चलेंगे। तो आपको क्या लेना है, फॉर गुड। अगला है गेव वेंट टू समथिंग। देखो गेव वेंट टू समथिंग का मतलब होता है किसी पर भड़ास निकालना, ठीक है। वेंट का मतलब देखो डांटना याद रखो, और समथिंग का मतलब कुछ। तो आपने क्या किया, किसी भी वस्तु के लिए किसी को क्या कर दिया, वेंट का मतलब ऐसे याद रखो भगा देना, वेंट डब्ल्यू ई एन टी याद रखो, ठीक है। आपने किसी भी वस्तु के लिए आपने किसी को भड़क भगा दिया, मतलब क्या, आपने अपना गुस्सा जो है निकाल दिया किसी पे, ठीक है, किसी और का गुस्सा किसी और पे निकाल दिया, भड़ास निकाल दिया, तो एक्सप्रेस फोर्सफुली। अगला है get on somebody nerves. Get on somebody nerve का मतलब होता है किसी का दिमाग खराब करना। अब देखो गेट का मतलब क्या होता है, पाना, समबडी नर्व का मतलब क्या होता है, नर्व का मतलब नशे या फिर दिमाग। आप क्या कर रहे हो, किसी के दिमाग को खा रहे हो, बोलते हैं ना कि दिमाग खराब मत खाओ मेरा, तो वही है, आप किसी के दिमाग को मतलब पा लिए और आप उसे खा रहे हो, परेशान कर रहे हो, तो वही है टू बी एन इरिटेंट और एनॉयज मी। अगला जो इडियम है हमारा वो है get out of hand. Get out of hand का मतलब होता है हाथ से निकलना, ठीक है, या फिर बेकाबू हो जाना, या फिर कंट्रोल से निकल जाना, ठीक है, अनकंट्रोल हो जाना। तो देखो गेट आउट, गेट आउट का मतलब निकलना और हैंड का मतलब हाथ। तो मेरा बेटे मेरे मेरा जो बेटा है वो मेरे हाथ से निकल गया, ठीक है, ऐसे याद रखो मेरा बेटा मेरे हाथ से निकल गया, मतलब क्या हो गया, वो बेकाबू हो गया, ठीक है। तो टू बिकम अनकंट्रोलेबल और to get out of control. अगला है give someone the cold shoulder. Cold shoulder का मतलब होता है जानबूझकर नजरअंदाज करना, ठीक है। अब देखो याद कैसे करना है, तो गिव का मतलब देना होता है, ठीक है, गिव का मतलब क्या होता है, देना, और शोल्डर का मतलब कंधा। तो क्या होता है जब भी हम ज्यादा खुश होते हैं तो किसी के कंधे पे भी क्या कर देते हैं, हाथ रख देते हैं, है ना। तो दो दोस्त हैं, तो एक ने दूसरे कंधे पे हाथ देने की सोची पर उसने अपना कंधा हटा लिया, ठीक है, कोल्ड शोल्डर कर दिया, हाथ हटा लिया कंधे से, ठीक है, यानी कंधे कंधा को साइड कर लिया, मतलब क्या किया उसने जानबूझकर उस दोस्त को क्या किया, नजरअंदाज किया, ठीक है। तो डिलाइबरेटली इग्नोर समवन। अगला है go to the dogs. Go to the dogs का मतलब बर्बाद हो जाना। अब देखो क्या है कि आप कोई वस्तु लेकर के आए और आपने उस वस्तुओं को डॉग के बीच में रख दिया, तो डॉग क्या करेंगे, बर्बाद ही कर देंगे ना। डॉग क्या करेंगे, पूरा चीर फाड़ देंगे उस चीज को और बर्बाद कर देंगे। तो ये गो टू द डॉग्स का मतलब क्या, टू बी रुइंड, ठीक है। अगला जो इडियम है वो है hard and fast. Hard and fast का मतलब होता है अपरिवर्तनीय, ठीक है, या फिर इसको बोल सकते हो बिल्कुल कड़ा कानून और एक ऐसा कानून जिसमें कोई परिवर्तन नहीं लाया जा सकता। तो देखो वो बहुत ही कड़ा और फास्ट कानून है, ठीक है, वो बहुत ही कड़ा और फास्ट कानून है, उसी को बोलते हैं अपरिवर्तनीय।
that can be altered और स्ट्रिक्ट और फिक्स्ड। अगला है have a finger in every pie. इसका मतलब है एक से अधिक काम में फंसा होना। तो देखो क्या है, have a finger in every pie मतलब आपका जो फिंगर है, आपके हाथ जो है एवरी काम में है, ऐसे याद रखो, प्रत्येक काम में है। पाई से याद रखो पाई, आपने बहुत सारे काम पाई तो मतलब क्या, आप बहुत सारे अधिक काम में फंसे हुए हो, ठीक है। तो वही है टू बी मिडलसम या फिर to be involving in a large and varied number of the activities और एंटरप्राइजेज। नेक्स्ट है hit the nail on the head. इसका मतलब था सटीक जवाब देना। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, नेल का मतलब क्या होता है नाखून, और हेड का मतलब क्या होता है सर। तो जब भी हमसे कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, जब भी हमसे क्या पूछा जाता है, कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले अपना सर खुजाते हैं, उसके बाद राइट आंसर देते हैं, देते हैं ना, तो वही है सटीक जवाब देना, ठीक है। Hit the nail on the head यानी से और do something that exactly right या फिर to find exactly the right answer. अगला है हॉब्सन चॉइस। हॉब्सन चॉइस का मतलब क्या होता है, तो हॉब्सन चॉइस का मतलब होता है कोई विकल्प नहीं होना, ठीक है, कोई सा भी विकल्प नहीं होना। तो याद करने का तरीका क्या है, देखो याद कैसे करेंगे, हॉब्सन को याद करो हस्बैंड से, ठीक है। हॉब्सन को कैसे याद रखोगे, हस्बैंड से याद रखो या फिर सन से याद रखो। तो मेरे सन के पास कोई भी चॉइस नहीं बचा है, मेरे सन के पास कोई क्या नहीं बचा है, चॉइस नहीं बचा है। तो उसी तरह से याद करेंगे, मेरे हस्बैंड के पास भी कोई भी चॉइस नहीं बचा है, यानी विकल्प नहीं बचा है, ठीक है। तो no real choice at all या फिर an apparently free choice where there is no real alternative. Next idiom जो है हमारा इन अ पिकल। देखो इन अ पिकल का मतलब होता है कठिनाई में, ठीक है, कठिन परिस्थिति में या कठिनाई में, एक्सपीरियंस और डिफिकल्ट सिचुएशन या फिर इन ट्रबल। तो पिकल का मतलब क्या होता है, पिकल का मतलब होता है अचार, ठीक है। पिकल का मतलब क्या होता है, अचार। तो देखो क्या है, आपने ढेर सारा अचार लगा दिया, पिकल से याद रखो, आपने ढेर सारा अचार लगा दिया और बाहर धूप है ही नहीं, तो अचार जो है बनेगा कैसे, तो आप क्या करोगे, आप कठिन परिस्थिति में हो गए। किसमें हो गए आप, बिल्कुल कठिन परिस्थिति में हो गए, डिफिकल्ट सिचुएशन में हो गए आप, ठीक है। क्या, क्योंकि अब आपका अचार बिल्कुल बेकार हो जाएगा। तो जहां पे भी पिकल आए अचार माइंड में आना चाहिए आपके, और अचार माइंड में आएगा तो धूप आएगा, और धूप नहीं है तो कठिन परिस्थिति आपका माइंड में आएगा ही आएगा। नेक्स्ट है in the good books. In the good books का मतलब है पक्ष में होना, ठीक है, किसी के फेवर में होना, इन फेवर विद या फिर पक्ष में होना। याद करने का तरीका क्या है, याद करो देखो आप ऐसे, in the good book, book का मतलब क्या, अच्छा। तो देखो जब भी आप अच्छी बुक लेना चाहोगे, जब भी आप क्या करोगे, अच्छी बुक लेने की सोचते हो या चाहते हो, सब आपके फेवर में होते हैं, ठीक है। और आप जब गंदी बुक लेना चाहोगे, कोई भी आपके फेवर में नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, इन द गुड बुक का मतलब क्या, इन फेवर विद, यानी कि पक्ष में होना, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा इडियम्स है in the long run. In the long run का मतलब था आखिरकार, इवेंचुअली। तो देखो क्या है, लॉन्ग रन, आखिरकार इतने लंबी दौड़ के बाद वो जीत ही गया, ठीक है। आखिरकार इतनी लंबी दौड़ के बाद वो क्या हो गया, जीत ही गया, यानी रेस जीत गया। तो इन द लॉन्ग रन का मतलब क्या हो जाएगा, आखिरकार, ठीक है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट जो इडियम जो वो हमारा in the teeth of. In the teeth of का मतलब होता है प्रत्यक्ष विरोध में होना, ठीक है। क्या होना, प्रत्यक्ष विरोध में होना, किसी के विरोध में होना, अपोजिट होना। तो देखो in the teeth of, teeth of का मतलब क्या, दांत। अब देखो कोई आपको दांत दिखा रहा है गुस्से में, मतलब क्या है, वो आपके पक्ष में है, नहीं पक्ष में है। अगर कोई आपको गुस्से में दांत दिखा रहा है तो आपके बिल्कुल भी पक्ष में नहीं होगा व्यक्ति, ठीक है। तो क्या याद रखेंगे, in spite of something, directly against या फिर in the direction opposition to. Next idiom जो हमारा ins and outs. Ins and outs का मतलब होता है पूर्ण विवरण देना। तो देखो फुल डिटेल्स बहुत आसान है। इंस का मतलब अंदर, आउट्स का मतलब बाहर। मुझे अंदर बाहर सबकी जानकारी चाहिए, मतलब क्या, पूर्ण विवरण चाहिए। तो इंस एंड आउट्स का मतलब क्या, पूर्ण विवरण। नेक्स्ट है किक अप अ रो। देखो नेक्स्ट इडियम जो है वो है किक अप अ रो का मतलब क्या, आसमान सिर पर उठाना, ठीक है। तो देखो क्या है, किक का मतलब क्या, किक करना। रो का मतलब क्या है, रो का मतलब होता है लाइन, ठीक है। रो का मतलब लाइन या लकीर। तो देखो मेड अ ग्रेट फस या फिर क्रिएटेड अ फस और काउज अ डिस्टर्बेंस। तो देखो किक का मतलब क्या, किक का मतलब मारना, रो का मतलब देखो आप किसी लाइन को मार रहे हो, ठीक है। आप लाइन पे क्या कर रहे हो, किक कर रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो, आप आसमान सिर पर उठा रहे हो, हंगामा कर रहे हो, बस आप ऐसा याद कर लो, ठीक है। या फिर ऐसे याद करो, एक रो का मतलब लाइन होता है और आप उस लाइन पे किक मार मार के इस रो को के मिटा दिए, रो को क्या किया आपने, मिटा दिया, मतलब क्या आपने हंगामा खड़ा कर दिया, और उसके बाद हंगामा खड़ा होगा ही क्योंकि आपने किसी की लाइन मिटा दी। अगला है lend me your ears. Lend me your ear का मतलब होता है कान लगाकर सुनना, ठीक है। तो देखो क्या है, आप किसी व्यक्ति से कान उधार मांग रहे हो, मतलब क्यों उधार मांग रहे हो, क्योंकि आपको बहुत जरूरी सुनना है, कोई भी बात ध्यान से सुनना है, तभी तो बोल रहे हो कि भाई साहब मुझे कान उधार दे दो। तो वही है to politely ask for someone full attention, to pay attention, ठीक है, कान लगाकर सुनना। नेक्स्ट है let the grass grow under one's feet. इसका मतलब होता है निष्क्रिय रहना। क्या रहना, निष्क्रिय मतलब इनएक्टिव रहना। वही है let the grass grow under the one feet, मतलब देखो आपने देखा होगा कि जब भी कोई भी जगह निष्क्रिय होती है, या भी कोई बंगला हो, घर हो, ठीक है, कोई भी जगह हो निष्क्रिय रहती है, तो वहाँ पे क्या हो जाते हैं, घास वगैरह हो जाते हैं, घास फूस झाड़ी वगैरह हो जाती है। लेकिन वहाँ के लोग जब सक्रिय रहते हैं तो घास वास होते हैं नहीं होते हैं, वो कट करके रखते हैं। तो वही दिया हुआ है let the grass grow under the one feet, मतलब चलो मेरे पैर के नीचे घास पड़ने दो, मतलब क्या हूँ मैं, अक्रिय हूँ, ठीक है, निष्क्रिय हूँ मैं। तो वही है टू रिमेन आइडल, ठीक है। नेक्स्ट है मेड अ क्लीन ब्रेस्ट। देखो मेड अ क्लीन ब्रेस्ट का मतलब क्या होता है, अपराध स्वीकार करना, ठीक है। तो देखो क्या है, ब्रेस्ट का मतलब सीना याद रखो, ठीक है, या फिर दिल याद रखो। तो अपने दिल को क्या कर लो भाई, साफ कर लो और अपना अपना अपराध जो है स्वीकार कर लो। अपने दिल को क्या करो, बिल्कुल साफ कर दो और अपराध स्वीकार कर लो। तो वही होता है कन्फेस विदाउट रिजर्व या फिर कन्फेस his crime, अपने अपने क्राइम को कन्फेस कर लिया, मतलब क्या कर लिया, make a clean breast. Next है make a bee line. Make a bee line का मतलब है बिल्कुल सीधा जाना। अब देखो बी कैसे जाती है, बी अगर यहाँ से उड़ेंगी ना तो अपने सीधे रास्ते में जाएंगी, ठीक है। तो वही है मेक अ बी लाइन, मतलब क्या, और वो बिल्कुल मधुमक्खी की तरह लाइन में गया, मतलब क्या गया, बिल्कुल सीधा गया, ठीक है, गो स्ट्रेट टू। नेक्स्ट है नो लव लॉस्ट बिटवीन, इसका मतलब है बहुत नफरत होना, ठीक है। तो नो लव लॉस्ट बिटवीन का मतलब क्या, बहुत ही नफरत होना, नॉट ऑन गुड टर्म्स या फिर इंटेंस डिसलाइक। तो देखो lost love, love lost, love lost ऐसे याद रखेंगे, कोई भी जब क्या लव करता है और वो लॉस्ट कर देता है, ठीक है। तो या फिर ऐसे याद रखो, कोई भी अपने लव को लॉस्ट करना बिल्कुल नहीं चाहेगा, वो उस चीज़ से क्या करेगा, नफरत करता है, यानी कि हर कोई अपने प्यार को खोने से क्या करता है, नफरत करता है, ठीक है। अगला है on tenter hook. On tenter hook का मतलब होता है चिंता में। देखो जो हमारे इडियम्स है अगला वो है ऑन टेंटर हुक, तो इसका मतलब होता है चिंता में। तो याद कैसे करेंगे, देखो टेंट से याद रखना, टेंट और हुक से याद रखना, ठीक है। तो टेंट शादी ब्याह में क्या होता है, टेंट लगाने वाला टेंट लगा करके आता है, ठीक है, लेकिन वो क्या करता है, हुक लगाना भूल गया, यानी हुक लाना भूल गया। हुक का मतलब क्या, जिसे टेंट को खड़ा किया जाता है, ठीक है, लोहे के जो खंभे होते हैं खड़ा किए जाते हैं, तो वो उस हुक को ही लाना भूल गया। मतलब अब तो भाई चिंता में पड़ जाएगा कि मैं क्या नहीं लाया, मैं हुक लेकर के ही नहीं आया तो मैं टेंट कैसे खड़ा करूंगा। तो ऑन टेंटर हुक का मतलब क्या हो जाएगा, चिंता में, in suspense and anxiety noxious. अगला है over head and ear. Over head and ear का मतलब होता है पूरी तरह से। तो हम बोलते हैं ना कान दिमाग खोल करके सुनो, बोलते हैं ना कान आंख नाक सब खोल करके सुनो, मतलब क्या पूरी तरह से सुनो, तो कंप्लीटली हेड एंड ईयर्स, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे, हेड एंड ईयर्स। या फिर ऐसे याद को हेड से, हेड से लेकर के ईयर तक उसने क्या पहनी है, ज्वेलरी पहनी है, पूरी फेस पे ज्वेलरी पहनी है। नेक्स्ट है part and parcel. Part and parcel का मतलब होता है अनिवार्य अंग। तो देखो पार्ट, पार्ट का मतलब क्या, पार्ट का मतलब भाग, और पार्सल का मतलब क्या, पार्सल जो हम भेजते हैं। तो देखो क्या है, पार्सल जो है हमारे देश का एक महत्वपूर्ण भाग है, ठीक है, अनिवार्य अंग है, मतलब किसी को भी कोई वस्तु भेजनी पड़ती है तो किससे भेजते हैं हम, पार्सल से ही भेजते हैं, ठीक है। तो इसेंशियल एलिमेंट और इंपॉर्टेंट पार्ट। नेक्स्ट है pass the buck. Pass the buck का मतलब पल्ला झाड़ना, ठीक है। बक का मतलब क्या होता है, बक का मतलब होता है बक्सा, ठीक है, और पास का मतलब क्या, पास करना। तो देखो क्या है, आपने अपना पल्ला झाड़ लिया, मतलब क्या पूरा बक्सा खोल करके दिखा दिया, कोई आपसे पैसे मांगने आया और आपने क्या किया, अपना जो बक्सा है जिसमें आप पैसे रखते हो आपने उसके सामने उठेल दिया, पास कर दिया कि ले देख ले मेरे पास तो बिल्कुल पैसे नहीं है, मतलब उसने अपना क्या कर लिया, पल्ला झाड़ लिया, ठीक है। रिफ्यूज टू एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिबिलिटीज या फिर blame someone for what you do और did wrong, ठीक है। नेक्स्ट है प्ले डक एंड ड्रेक्स। इसका मतलब क्या होता है, देखो प्ले डक्स एंड ड्रेक्स का मतलब होता है आवश्यकता से अधिक खर्च करना, ठीक है। तो देखो डक्स एंड ड्रेक्स क्या है, गेम है, समझो कि जुआ वाला गेम है, प्ले डक्स एंड ड्रेक्स, और आप उसे खेल रहे हो और आप उसमें बेइंतहा पैसे खर्च कर रहे हो, ठीक है, हार रहे हो, तो ये स्पेंड लेविसली, स्क्वेंडर्ड और टू यूज रेकलेसली, ठीक है। अगला है pull a long face. Pull a long face का मतलब था मुंह लटकाना। तो बोलते हैं ना तुम्हारा मुंह इतना लंबा क्यों हो गया है, तो कोई भी व्यक्ति मुंह लटका लेता है तो हम बोलते हैं ना मुंह मत लटकाओ, लंबा मत कर मुंह, मतलब क्या, दुखी होना, ठीक है, मुंह लटकाना। लुक डिजेक्टेड, ये इसका राइट आंसर है।
अगला है putting the cart before the horse, मतलब होता है गलत तरीके से काम करना, फिर उल्टा काम करना। Putting the cart before the horse मतलब क्या, घोड़े से पहले, ठीक है, घोड़े के ऐसे याद रखो कि आपने घोड़े को पीछे लगा दिया, अपनी गाड़ी को, कार्ट का मतलब गाड़ी होता है, गाड़ी को आगे लगा दिया, तो अब घोड़ा गाड़ी को कैसे लेके जाएगा, कैसे बढ़ेगा, तो वही है doing a thing is the wrong way, मतलब गलत तरीके से आपने क्या किया है, उस घोड़े को लगाया, मतलब काम कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है raining cats and dogs. Raining cats and dogs का मतलब होता है मूसलाधार बारिश होना। तो देखो कैट्स और डॉग्स याद रखना, तो जहाँ पे भी कैट तो हम ऐसा बोलेंगे कि कैट्स और डॉग्स की क्या हो रही है, बारिश हो रही है, मतलब क्या कुत्ते और बिल्ली बरस रहे हैं, मतलब बिल्कुल तेज बारिश हो रही है, ठीक है। तो रैनिंग कैट्स एंड डॉग्स का मतलब हो जाएगा रैनिंग एक्सट्रीमली और हेवीली। नेक्स्ट है rule the roost. Rule the roost का मतलब होता है हावी होना। तो देखो कोई भी व्यक्ति, देखो रूल, रूल का मतलब क्या होता है, रूस्ट, रूस्ट का मतलब याद रखो क्या, ऐसे याद रखो, रूस्ट का मतलब रुष्ट होना, हिंदी वाला, ठीक है। तो कोई भी व्यक्ति रुष्ट कब हो जाता है, जब उस पर कोई भी रूल बहुत ज़्यादा हावी हो जाता है, ठीक है। अब आपको बोल दिया जाए कि आपको घर से बाहर नहीं निकलना है, ये नहीं खाना है, वो नहीं खाना है, तो आप रुष्ट हो जाओगे। क्यों? क्योंकि आपको, आप पर जो है घर का रूल बिल्कुल हावी हो गया है। तो वही है टू डोमिनेट या to make all the decisions. Next है run on the stream, run out of steam. देखो रन आउट ऑफ स्टीम का मतलब होता है उत्साह खत्म होना। स्टीम का मतलब क्या होता है, स्टीम का मतलब बाथ लेना, ठीक है, स्टीम का मतलब स्टीम भाप, रन आउट का मतलब क्या, भाग जाना। तो देखो क्या है कि स्टीम ऐसे याद रखो भाप, वाष्प जो होता है ना, वो क्या हुआ, उनमें उत्साह खत्म हो गया, ठीक है, इसलिए वो भागना शुरू कर दिए, वरना वो बारिश जरूर करवाते। तो रन आउट ऑफ स्टीम का मतलब क्या, उत्साह खत्म होना, टू लॉस इम्पेटस और enthusiasm and stop doing something. Next है सेक ऑफ। सेक ऑफ का मतलब क्या होता है, भूल जाना। सेक ऑफ का मतलब क्या होता है, भूल जाना, ठीक है। फॉरगेट या टू गेट रिड ऑफ। तो देखो सेक से क्या याद रखो, देखो सेक से याद रखना है आपको क्या, सेक से याद रखना पीने वाला सेक, ठीक है, और ऑफ से याद रखना क्या, दूर। तो ऐसे याद रखो कि सेक, तो सेक क्या हुआ कि आप सेक बना रहे थे, तो कोई सा भी सेक याद कर लो, मैंगो सेक, चॉकलेट सेक, कुछ भी, तो आपने उसमें चीनी डालना भूल, आप उसमें चीनी डालना भूल गए, ठीक है, मतलब आपने उसमें चीनी नहीं डाला, आप भूल गए, तो ये सेक ऑफ का मतलब क्या, भूल जाना। नेक्स्ट है क्या, सॉफ्ट ओपिनियन। सॉफ्ट ओपिनियन का मतलब था आसान विकल्प। तो देखो बहुत सारा ऑप्शन, सॉफ्ट ऑप्शन है, ऑप्शन का मतलब ये विकल्प होता है और सॉफ्ट का मतलब बहुत आसान, मुलायम। तो इजी एंड एग्रीबल ओपिनियन, ठीक है, ऑप्शन या do the thing that is easiest और least likely to cause trouble in a particular situation. तो क्या हो जाएगा सॉफ्ट ऑप्शन का मतलब आ, आसान विकल्प, ठीक है। नेक्स्ट इडियम जो हमारा वह है stick to his guns. Stick to his guns का मतलब क्या होता है, तो स्टिक टू his guns का मतलब होता है अपने बात पे अड़े रहना, ठीक है, मेंटेन his opinion. तो देखो स्टिक का मतलब खड़े रहना, गन्स का मतलब क्या, गन्स का मतलब याद रखो बंदूक। तो वो अपनी बंदूक लेकर के बिल्कुल स्टिक खड़ा रहा, ठीक है, बॉर्डर पे कि आज मैं दुश्मनों को मारकर ही आऊंगा, मतलब क्या रहा, वो बिल्कुल अड़े रह गया अपना गन लेकर के बात पे, ठीक है। अगला है स्वॉर्ड और डेमोकल्स। स्वॉर्ड ऑफ डेमोकल्स का मतलब होता है सिर पर लटकती तलवार, ठीक है, या फिर होने वाला खतरा। बोलता है ना कि तुम्हारे सिर पे तो तलवार लटक रही है, मतलब क्या वही है अस्वॉर्ड ऑफ, ठीक है, अस्वॉर्ड का मतलब तलवार, डेमोक्ल्स का मतलब खतरा। तो इमिनेंट डेंजर और कांस्टेंट थ्रेट और फिर एन इम्पेंडिंग थ्रेट, ये याद रखना है आपको। अगला है टेक एक्सेप्शन। टेक एक्सेप्शन का मतलब होता है दृढ़ता से ऐतराज करना, मतलब क्या, ऐतराज जताना, ठीक है, किसी ऑब्जेक्ट डालना किसी पे, तो वही है टू ऑब्जेक्ट स्ट्रांगली। तो देखो टेक एक्सेप्शन का मतलब क्या, टेक का मतलब लेना, एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है, अपवाद। तो सबने आपका साथ दिया बट उसी ने क्या किया, अपवाद, अपवाद वो आपका साथ नहीं देना, मतलब क्या, वो अपवाद है। तो ये दृढ़ता से ऐतराज, मतलब उसने ऐतराज जता दिया। नेक्स्ट है take the bully sorry bull by the horns, मतलब क्या होता है कि साहसपूर्ण मुसीबतों का सामना करना। देखो अब क्या इसे याद करने का तरीका कि take the bull by the horns, मतलब आपने एक बुल का क्या पकड़ लिया, सींग ही पकड़ लिया, और आप क्या कर रहे हो, मतलब खतरा का सामना कर रहे हो, बिल्कुल ठीक है, मतलब वो बुल आपको मारने आया और आप क्या कर रहे हो, उससे लड़ाई कर रहे हो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टू फेस अ डिफिकल्टी, ठीक है, करेजसली, और टू फेस डेंजर बोल्डली, ठीक है। करेजस मतलब क्या होता है, करेजस का मतलब होता है साहसी। टू नेक्स्ट है to man in the street. Man in the street का मतलब है आम आदमी। तो देखो याद करने का तरीका क्या है, स्ट्रीट का मतलब था मोहल्ला, तो एक मोहल्ले में, एक आम मोहल्ले में आम आदमी ही रहेगा, है ना, तो सिंपल मैन या फिर द ऑर्डिनरी मैन. नेक्स्ट है the pros and cons. The pros and cons का मतलब है नफा नुकसान, ठीक है, क्या नफा है क्या नुकसान है। तो देखो प्रोज एंड कॉन्स बहुत बार आपको फ्लिपकार्ट के रिव्यू में देखने को मिल जाएगा, जो रिव्यू देते हैं लोग तो उसमें लिखते हैं प्रोज क्या क्या है, कॉन्स क्या क्या है, मतलब अच्छाई क्या क्या है, बुराई क्या क्या है, नफा क्या क्या है, नुकसान क्या क्या है, फोर एंड अगेंस्ट, ठीक है, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज और कंसीडर ऑल फैक्ट्स। नेक्स्ट है the salt of the earth. The salt of the earth का मतलब है विश्वसनीय और ईमानदार। तो देखो साल्ट ऑफ the earth का मतलब क्या कैसे है, तो याद रखना है कि तुमने मेरा क्या खाया है, नमक खाया है, ठीक है, साल्ट आएगा तो आपको याद रखना है तुमने मेरा क्या खाया है, इस धरती पे तुमने मेरा नमक खाया है, मतलब क्या है, विश्वसनीय और ईमानदार व्यक्ति होना। नेक्स्ट है to be on cloud nine, इसका मतलब होता है सातवें आसमान, सातवें आसमान पे होना। देखो यहाँ पे नाइन आएगा, यहाँ पे क्लाउड आएगा, तो याद रखना कि वो क्या है, सातवें आसमान पे है, मतलब क्या है, बहुत प्रसन्न है, ठीक है, बहुत खुश है, टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी। याद रखिएगा जहाँ पे भी नाइन आ जाए वहाँ पे सातवें आपको याद रखना है, to be cloud nine. Next जो इडियम है हमारा वह है to be taken aback. Taken aback का मतलब होता है हक्का बक्का रह जाना या फिर अचंभित रह जाना, भौचक्का रह जाना या फिर चकित रह जाना। टू बी सरप्राइज और शॉक। तो याद कैसे रखना, देखो टेकन, टेक का मतलब क्या पीछे, और अबैक, सॉरी टेकन का मतलब कदम और अबैक का मतलब क्या पीछे। तो आपने अपना कदम पीछे ले लिया, क्यों? क्योंकि आगे बिजली गिर गई थी। आगे जैसे ही बिजली गिरी आपने क्या कर लिया, अपना कदम अचानक से पीछे ले लिया, मतलब टेकन अबैक का मतलब क्या, चकित हो जाना, ठीक है, भौचक्का हो जाना। नेक्स्ट है beat about the bush. Beat about the bush का मतलब था घुमा फिरा कर बातें करना, ठीक है। तो मैंने बताया था आपको क्या कर रहा है, झाड़ियों को सिर्फ पीटना। यहाँ पे झाड़ी है मतलब मेन पॉइंट है, आप किनारे किनारे में पीट रहे हो तो क्या होगा, कोई बात होगा, तो आप क्या बोलोगे, मेन पॉइंट पे आओ, झाड़ियों को पीटना क्या करो, बंद कर दो। तो बीट अबाउट द बुश का मतलब क्या, घुमा फिरा कर बातें करना, ठीक है।
Speak in a round about manner. Next है to call a spade a spade, इसका मतलब होता है स्पष्ट रूप से कहना। तो देखो आप क्या बोलोगे, साफ साफ कह दो, सफ़ेद सफ़ेद कह दो भाई। कॉल का मतलब कह दो, बताना, स्पेड से याद रखो सफ़ेद सफ़ेद, तो सफ़ेद सफ़ेद कह दो भाई, स्पष्ट रूप से कह दो क्या बात है। तो to be frank, to speak in the straightforward manner, या फिर say the truth about the something even if it is not pleasant. Next idiom जो वो हमारा to fight and tooth and nail, ठीक है। To fight tooth and nail का मतलब होता है पूरी तरह से जी जान से लड़ना या अपनी पूरी शक्ति झोंक देना। तो देखो याद करने का तरीका बहुत आसान है, उसने अपने दांत नाखून सब लगा दिए लड़ाई में, ठीक है। दांत काटने लगा, ठीक है, नाखून से नोचने लगा, मतलब हर संभव प्रयास कर लिया, जी जान से लड़ा वो। तो to make every effort, every possible effort with strength और फरी। नेक्स्ट है टू गेट कोल्ड फीट, इसका मतलब होता है घबराहट होना। तो देखो क्या होता है, मेरे हाथ पैर ठंडे हो गए, बोलते हैं ना कि डर से, भय से मेरे हाथ पैर क्या हो गए, ठंडे हो गए, मतलब क्या बिल्कुल घबराहट हो गई है मुझमें। तो वही है गेट कोल्ड फिट, कोल्ड का मतलब ठंडा, फिट का मतलब पैर। तो टू एक्सपीरियंस नर्वसनेस और anxiety before one attempt to do something या फियर, ठीक है। अगला जो हमारा इडियम जो वो है to have something up one sleeve, मतलब क्या होता है गुप्त योजना। तो देखो स्लीव का मतलब क्या होता है, स्लीव का मतलब होता है बाजू, ठीक है। तो हम जब भी शर्ट पहनते हैं तो अपने स्लीव्स को दो बार फोल्ड कर लेते हैं, और चीटिंग करने जब भी कोई व्यक्ति बच्चा जाता है स्कूल में तो वो स्लीव को मोड़ करके ही उसमें कुछ भी चिट्टा और पुर्जा छुपा लेता है, मतलब क्या गुप्त योजना रहती है उसकी, ठीक है। तो ये to have a secret plan, ठीक है, सीक्रेट प्लान या फिर have an alternative plan. Next है put a smoke in, put to put a smoke in one's wheel, मतलब क्या टांग अड़ाना, ठीक है, या फिर बाधा डालना। तो देखो स्पोक, स्पोक का मतलब क्या, स्पोक का मतलब आपको याद रखना है साइकिल के स्पोक, ठीक है। और व्हील का मतलब क्या, व्हील का मतलब चक्का, मतलब क्या किया, ऐसे याद रखो कि आप जब सुबह उठे, ठीक है, और अपनी साइकिल निकाली, पर आपने देखा कि आपकी साइकिल का व्हील से, साइकिल के चक्के से एक स्पोक गायब है, मतलब क्या आपके जाने के काम में, आपके बाहर जाने के काम में कोई बाधा डालने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, या फिर बाधा डाला, तो वही है put a spoke in one's wheel, याद हो गया आपको। और याद क्या रखना है, जो इसकी मीनिंग है to put a difficulty in the way of progress, ठीक है, या that warded in the execution of the plan, मतलब बाधा डालना। नेक्स्ट है to take French leave. To take French leave का मतलब है बिना अनुमति के अनुपस्थित रहना। बार बार आपको बताता हूँ, फ्रेंच लीव जहाँ पे भी आए तो ऐसे याद रखो कि फ्रेंच में यानी कि फ्रांस में जो लोग भी छुट्टी लेते हैं वो बिना बताए छुट्टी लेते हैं, बिना अनुमति के ही छुट्टी लेते हैं, कोई भी परमिशन नहीं मांगते, ठीक है। तो absenting oneself without permission, without any intimation, ठीक है। नेक्स्ट है to throw dust in one's eye, मतलब क्या होता है, आंखों में धूल झोंकना, ठीक है। थ्रो का मतलब फेंकना, डस्ट का मतलब धूल, और वन साई का मतलब क्या, आंखें। तो मतलब किसी के आंखों में आपने धूल झोंक दिया, मतलब क्या क्या धोखा दिया आपने, तो वही है टू डिसीव या टू मिसलीड और कंफ्यूज। नेक्स्ट है to turn over a new leaf. To turn over a new leaf का मतलब होता है नया जीवन शुरू करना, ठीक है। To change one's behaviour for better. तो देखो turn over a new leaf मतलब आपने देखा होगा कि एक पेड़ है, पेड़ से नई नई पत्तियां आती है, मतलब क्या होता है, उसमें एक नया जीवन शुरू हो रहा है, ठीक है। तो वही होता है कि नया जीवन शुरू करना, to turn over a new leaf. Next है टर्न डाउन। टर्न डाउन जो है वो एक phrasal verb है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है अस्वीकार्य कर देना, कोई भी चीज रिजेक्ट कर देना, ठीक है। तो देखो टर्न का मतलब क्या, पलट जाना, डाउन का मतलब नीचे, मतलब आपको कोई गिफ्ट दिया गया, ठीक है, और आपने उसे डाउन नीचे रख दिया और आप पलट गए, क्यों? क्योंकि आपको उसे आपको उसे अस्वीकार्य करना था, रिजेक्ट करना था, ठीक है। नेक्स्ट है up in arms. Up in arms का मतलब होता है खींचा हुआ या कड़ा विरोध करना। अब देखो क्या है कि आप पूछा गया, ठीक है, आपसे पूछा गया घर में खाना बना, तो आ, किसी ने कहा कि कौन कौन लोग क्या है आ, इस इस बात से सहमत हैं कि हाँ इसने खाना सही नहीं बनाया। तो क्या होगा, जब आप किसी के विरोध करना चाहते होगे, ठीक है, तो आप क्या करोगे, हाथ उठा दोगे, ठीक है। पार्लियामेंट में ही होता है ना, बोलता है ना कि कौन कौन लोग इस इस जो है नीति के विरोध में है, तो सब अपना अप कर देते हैं आम, यानी हाथ उठा देते हैं जो जो विरोध में होते हैं। तो वही है अप इन आर्म का मतलब क्या, विरोध, कड़ा विरोध करना, ठीक है। टू बी एंग्री, प्रोटेस्टिंग, ठीक है, विगरसली अबाउट समथिंग। नेक्स्ट जो इडियम है हमारा वो है a blue eyed boy. A blue eyed boy का मतलब होता है प्रिय पर्सन, ठीक है, प्रिय व्यक्ति, या फिर आंखों का तारा भी आप बोल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा धुंधला दिखेगा, पिक सही से नहीं हुई है तो मैं बताऊंगा, आप ध्यान से सुनना। तो देखो ब्लू आई, तो ब्लू का मतलब क्या होता है, ब्लू का मतलब होता है नीला, आइट का मतलब आंख। तो कोई ऐसा व्यक्ति, दस बच्चों में एक ऐसा बच्चा है जिसकी आंखें नीली हो, तो मैम या सर स्कूल में क्या करेंगे, वो उसको बहुत प्यार करेंगे, वो उसका प्रिय पर्सन हो जाएगा, यानी फेवरेट स्टूडेंट हो जाएगा। तो वही है वन हु इज फेवरेट, ठीक है। नेक्स्ट है a bull in china shop. A bull in china shop का मतलब है शीश महल में बंदर, ठीक है, यानी अनाड़ी व्यक्ति। मतलब एक ऐसा जगह जहाँ पे बहुत अच्छा सजावट है, वहाँ पे क्या कर दे, एक सांड को घुसा दे। ऐसा याद रखो, एक चाइना का शॉप है, ठीक है, यानी चाइनीज शॉप है, और वहाँ पे क्या ऐसे भी चाइनीज चाइनीज की जो वस्तुएं होती है बहुत कमजोर होती हैं, और वहाँ पे एक बुल को घुसा दिया जाए तो बुल क्या करेगा, पूरा तोड़ फोड़ ही कर देगा ना। तो वही है an extremely awkward clumsy person, यानी कि बिल्कुल अनाड़ी व्यक्ति। नेक्स्ट है a carrot and stick approach, मतलब क्या, सा, साम दंड भेद, ठीक है। साम दंड भेद का मतलब बताता हूँ आपको कि आपको इनाम भी मिलना और दंड भी मिलना, उसी को कहते हैं कैरेट एंड स्टिक और पनिशमेंट या अप्रोच, ठीक है। तो reward and punishment that influences someone's behaviour, मतलब आपने, आपको सजा भी दी गई और आपको गाजर भी दिया गया इनाम के रूप में, बस इतना याद रख लो आप। अगला है a child's play. A child's play का मतलब होता है आसान कार्य या बच्चों का खेल। तो देखो चाइल्ड्स प्ले मतलब बच्चों का खेल, सिंपल सा आइडियम जे, something that is very easy. Next है अ कट एबव समथिंग, इसका मतलब होता है बेहतर होना, ठीक है, सुपीरियर होना। तो देखो कट एबव समथिंग से याद रखें, कोई आपके पास एक डंडा है, याद करवाने के लिए देखो आपको बताता हूँ मैं, आपने एक डंडा लिया, ठीक है, लेकिन आपको इस डंडे की जरूरत यहीं तक थी, तो आप क्या करोगे, ऊपर, ठीक है, आप ऊपर क्या, एबव का मतलब क्या होता है, ऊपर, आप यहाँ पे ऊपर में कट लगा दोगे, उसके बाद ये आपके सूटेबल यूज के लिए हो जाएगा, मतलब क्या हो गया है, बेहतर हो गया पहले से, ठीक है। नेक्स्ट है और डैम्प स्क्वीब। देखो अ डैम्प स्क्वीब का मतलब होता है ऊंची दुकान और फीकी पकवान, ठीक है, निराशाजनक परिणाम भी लिखा हुआ है, मतलब क्या, नाम बहुत ऊंचे हैं लेकिन उसके जो काम है ना बहुत छोटे हैं, तो ये डैम्प स्क्वीब, ये आपको याद रखना है। और disappointing result, a situation और event which is much less impressive than expected. Next है अ डाइम और डजन, इसका मतलब होता है एकदम साधारण, बेहद सस्ता, ठीक है। तो देखो अ डाइम और डजन का मतलब डाइम से याद रखो, डाइम से याद रखो आप, बिल्कुल डाइम याद रखो कि डाइम जो है पैसा का बिल्कुल सबसे नीचा स्तर है, ठीक है। जैसे पैसे होते हैं ना कि एक पैसे दो पैसे, तो डाइम भी याद रखो, डाइम का मतलब याद रखो बिल्कुल पैसे से भी नीचे, तो उतने में आपको एक दर्जन कोई चीज मिल रही है, मतलब क्या मिल रहा है, कौड़ी के भाव कोई चीज मिल रही है। तो डाइम और डजन का मतलब क्या, very common and of no particular value. अगला है a drop in the ocean. A drop in the ocean का मतलब होता है बहुत कम होना, या आप बोल सकते हो ऊँट के मुंह में जीरा, ठीक है। तो ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब क्या होता है, ड्रॉप का मतलब बूंद, ओशियन का मतलब क्या, समुद्र। अब समुद्र में, या ओशियन का मतलब महासागर, महासागर में एक बूंद गिरी तो क्या बूंद से क्या हो जाएगा, महासागर क्या भर जाएगा, नहीं, तो मतलब क्या बहुत छोटा हुआ, तो वही है a very small amount compared with what is needed और एक्सपेक्टेड, मतलब इतना अमाउंट जिससे कुछ भी ना हो सके। नेक्स्ट है a golden mean. A golden mean का मतलब होता है बीच का रास्ता। अब देखो गोल्डन का मतलब क्या होता है, सोना, और मीन का मतलब होता है बीच में। तो देखो क्या है, एक रास्ता इधर गया, एक रास्ता इधर गया और एक रास्ता इधर गया, तो यहाँ पे क्या है, बिल्कुल गोल्ड है, ठीक है, मतलब बीच का रास्ता। तो आप बीच का रास्ता यूज करोगे ना तो ये गोल्ड हो गया, मतलब बीच का रास्ता, ठीक है। तो गोल्डन मीन्स बीच का रास्ता, मतलब मिडिल कोर्स बिटवीन। देखो जो मीनिंग दिया हुआ है two extremes, neither too much not too little. Next a hornet nest. A hornet nest का मतलब था अप्रिय स्थिति, मतलब जो स्थिति हमें अच्छी ना लगे उसे हम कहेंगे अ हॉर्नेट नेस्ट। तो देखो हॉर्नेट नेस्ट को याद करने का तरीका क्या है, नेस्ट का मतलब घोंसला और हॉर्न का मतलब याद रखो, हॉर्न का मतलब हॉर्न बजाना। तो अगर आपके नेस्ट के पास कोई हॉर्न बजाए, यानी नेस्ट का मतलब घर, घोंसला, आपके घर के पास कोई हॉर्न बजाए तो आपको अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा, मतलब अप्रिय स्थिति हो जाएगी, ठीक है। तो एन अनप्लीजेंट सिचुएशन और ट्रबलसम सिचुएशन, ये इसके राइट आंसर हो जाएंगे। अगला है अ लेफ्ट हैंडेड और लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट, इसका मतलब होता है प्रशंसा के रूप में अपमानजनक टिप्पणी करना, मतलब प्रशंसा भी कर रहा है लेकिन आपकी बुराई ज़्यादा कर रहा है, ठीक है। तो देखो क्या है, जब भी ऐसी बात होगी तो आपके लिए कैसा कॉम्प्लीमेंट देगा, तो लेफ्ट हाथ से ताली बजाएगा। याद रखना, जब भी आपकी रियल तारीफ करेगा वो राइट हैंड से बजाएगा, जब कोई आपकी बुराई करेगा प्रशंसा के रूप में तो आपके लिए लेफ्ट हैंड से ताली बजाएगा। तो वही है एन एम्बिगुअस कॉम्प्लीमेंट। एम्बिगुअस का मतलब होता है दो तरीके से, insulting remark appearing as praise, मतलब क्या प्रेज, मतलब आपकी बुराई करना प्रेज के रूप में, तारीफ के रूप में। अगला है अलाइव वायर। अलाइव वायर का मतलब होता है जिंदा दिल व्यक्ति, ठीक है, या फिर सक्रिय व्यक्ति भी बोल सकते हो, एक्टिव व्यक्ति भी बोल सकते हो। तो देखो अलाइव वायर का मतलब क्या होता है, जिंदा तार, मतलब व्यक्ति क्या है, जिंदा तार है, मतलब एक्टिव है, ठीक है। तो याद हो जाएगा आपको इस तरह से। अगला जो इडियम है हमारा वो है a lot on your plate, ठीक है। A lot on your plate का मतलब तो बहुत सारी जिम्मेदारियां होना। तो देखो क्या है कि लॉट का मतलब क्या होता है, लॉट का मतलब बहुत सारा, your plate का मतलब क्या होता है, आपकी प्लेट। तो अगर आपकी प्लेट में बहुत सारा खाना परोसा जाता है घर में तो समझो कि आप पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, ठीक है। मतलब आप घर में पैसे कमा रहे हो और आपने सबका भार उठाया हुआ है, मतलब क्या आप पर बहुत सारी जिम्मेदारी है, इसलिए तो लोग आपको भर भर प्लेट खाना दे रहे हैं ना। तो वही है, to have a large number of problem to deal with, having many responsibilities. Next है अ मेयर्स नेस्ट, जिसका मतलब होता है जटिल या भ्रामक स्थिति, ठीक है। तो मेयर्स नेस्ट याद रखो, मेरे नेस्ट, ठीक है, मेरे घोंसले में, तो मेरे घोंसले में, मेरे घर में, ठीक है, ऐसे याद रखो, मेरे घर में क्या है, बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन फैली हुई है। मेरे घर में क्या है, मेरे नेस्ट में, मेरे घोंसले में क्या है, बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन फैली हुई है, ऐसे याद रख लो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अ पेनी फॉर your, अगला जो इडियम है वो है a penny for your thoughts, मतलब क्या, क्या सोच रहा है यह पूछने का तरीका, ठीक है, क्या सोच रहा है यह पूछने का तरीका। तो देखो पेनी का मतलब क्या होता है, पेनी का मतलब सिक्के, ठीक है, your thoughts का मतलब विचार, तो तुम्हारे दिमाग में क्या विचार चल रहा है ये मुझे बताओ, चाहे इसके लिए जितने भी पैसे ले लो, क्या ले लो, पैसे ले लो, ठीक है। तो ये पूछने का तरीका है, तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है मुझे बताओ, मैं तुम्हें खूब पैसे दूंगा। तो a way of asking what someone is thinking, ठीक है, a way of asking what someone is thinking thinking. अगला है a sea change. A sea change का मतलब क्या होता है, पूर्ण परिवर्तन, ठीक है। तो सी का मतलब क्या होता है, सी का मतलब समुद्र और चेंज का मतलब क्या, परिवर्तन। तो आपने देखा होगा सी में, समुद्र में कभी भी ज्वार भाटा आ जाता है, कभी भी उसमें पूरा हलचल मच जाती है, या फिर कभी शांत रहता है, मतलब क्या उसमें परिवर्तन होते रहता है, यानी पूर्ण परिवर्तन होता है, ठीक है। तो इसका जो मीनिंग होगा वो होगा अ प्रोफाउंड और नोटेबल ट्रांसफॉर्मेशन। नेक्स्ट है a shot in the arm. A shot in the arm का मतलब होता है उत्साहवर्धक प्रोत्साहन, ठीक है। तो शॉट का मतलब क्या होता है, ऐसे रखो, शॉट का मतलब क्या, थपथपाना, ठीक है। और एफ से याद रखो, छोड़ो, ऐसे याद रखो, शॉट का मतलब क्या, गोली चलाना, और आर्म का मतलब क्या, बाह। तो आपने अपने हाथों से गोली चलाई, कोई भी चीज शॉट की, शूट की, ठीक है। तो क्या हुआ, आपका शॉट जो है सही जगह पर लग गया, तो सब आपको क्या कहेंगे, प्रोत्साहित करेंगे, ठीक है। तो एन एनकरेजिंग स्टिमुलस, ठीक है, समथिंग that gives encouragement. तो आपके अंदर क्या आ गया, उत्साह आ गया, चलो मैंने सही निशाने पर लगा दिया, तो अब क्या हो जाएगा, उत्साह आप में बढ़ेगा।
नेक्स्ट जो इडियम है हमारा वो है अ स्टोन्स इन टी कप। देखो अ स्टोन्स इन टी कप का मतलब होता है बात का बतंगड़ बनाना, ठीक है। तो देखो स्टॉर्म लिखा हुआ है, तो देखो टी कप का मतलब क्या, टी कप का मतलब चाय वाली कप, स्टॉर्म का मतलब तिनका याद रखो। तो क्या है कि आपके चाय में एक तिनका गिर गया, ठीक है, आपके चाय में क्या हुआ, एक तिनका मिल गया सुबह सुबह, तो आपने पूरे बात को बतंगड़ बना दिया, बोल दिया कि सबको चाय बनाना नहीं आता, ये नहीं आता, वो नहीं आता, पूरा उल्टा सीधा सुना दिया, मतलब वही हुआ storm in the tea cup, मतलब क्या बात का बतंगड़ बना देना। तो big fuss over a smaller matter. Next है अ वेट ब्लैंकेट। अब वेट ब्लैंकेट का मतलब होता है कबाब में हड्डी, ठीक है, मजा किरकिरा करने वाला। तो देखो क्या है वेट ब्लैंकेट, आप ठंड के दिनों में आराम से रजाई के अंदर बैठे हुए हो जाके कंबल में, और कोई आकर के आप पर पानी गिरा दिया आपके कंबल पर, यानी वेट का मतलब भींगा देना या भींगा होना, आपके कंबल को कोई पानी से भिंगा दिया तो मतलब आपका मजा बिल्कुल किरकिरा हो गया। आप जो थोड़े से गर्म हुए थे रजाई के अंदर, आपको किसी ने ठंडा कर दिया, मतलब आपका क्या हो गया, मजा किरकिरा हो गया। तो ये है a person who discourage enjoyment और enthusiasm, someone who prevent other people from having fun, यानी दूसरों को जो फन करने से रोके। नेक्स्ट है a wolf in sheep's clothing. इसका मतलब क्या होता है, देखो जो दिया हुआ है a wolf in sheep clothing, इसका मतलब होता है भेड़ की खाल में भेड़िया, मतलब क्या, दोस्त की खाल में दुश्मन होना, ठीक है। तो वही है hypocrite, a dangerous person pretending to be harmless. तो देखो क्या है याद करने का तरीका कि वुल्फ, वुल्फ का मतलब क्या होता है, भेड़िया होता है, ठीक है, और सीप का मतलब क्या होता है, भेड़, यानी कि कोई भी क्या आपने स्टोरी सुनी होगी कि जो एक भेड़िया था वो भेड़ की खाल पहन के आ गया था, ठीक है, और भेड़ के बच्चों को खाने के लिए, मतलब क्या था वो भेड़ की खाल में क्या था, भेड़िया था। तो इस तरह से जितने भी इडियम दिए हुए थे, 200 इडियम दिए हुए थे मोस्ट रिपीटेड, वो सारे मैंने आपको करवा दिए इस वीडियो में, एक साथ में एक बार में करवा दिए, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.